नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका Magnet Brains पे, India's best online learning platform, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा education absolutely free of cost. Students, आप हमारे साथ न सिर्फ अपने स्कूल एग्जामिनेशंस बल्कि बोर्ड एग्जामिनेशंस और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स अर्थात प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी कर सकते हैं बढ़िया से, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। सर इतने शरीफ तो नहीं लग रहे हो शक्ल से, बात तो तुम्हारी सही है, इतना शरीफ तो मैं हूँ भी नहीं। देखो ना, मेरा कोई ऐसा इंटेंशन है कि मैं आपको फ्री में चीज़ें दूं, हाँ बदले में थोड़ा सा मैं गुरु दक्षिणा ले लेता हूं। तो आपकी गुरु दक्षिणा कुछ यूं है बालक बालिकाओं कि आपको जब भी Magnet Brains के किसी टीचर द्वारा कुछ पढ़ाया जाता है या हमारे किसी सेशन या लेक्चर द्वारा आप कुछ सीखते हैं तो उसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी लर्न कर सकें, वो भी कुछ नया सीखें और हमारा देश तरक्की कर सके। देख कितनी अच्छी बात है, भावना देख रहे हो मतलब देशभक्ति की। चलो क्या करने वाले अपन, तो भैया कक्षा ग्यारहवीं की अपन पढ़ रहे हैं अप्लाइड मैथ्स, ये तो आपको पता ही है। तो भैया अप्लाइड मैथ्स के seventh chapter permutation and combination का हम आज कर रहे हैं एक नया अध्याय स्टार्ट। बेसिकली जो दो दानव हैं, एक का नाम है permutation, दूसरे का नाम है कॉम्बिनेशन, इसमें से एक को अपन आज शुरू करने वाले हैं। लेकिन सर जितना हमें याद है ये चैप्टर सेवन का तीसरा या चौथा सेशन है, मतलब चौथा वीडियो है। बिल्कुल ठीक बात है आपकी। तो इसके पहले आपने अगर permutation नहीं कराया तो क्या कराया था? देखो भैया क्या है, हर जैसे एक्सपेरिमेंट को करने से पहले कुछ प्री रिक्विजिट होते हैं, ठीक वैसे ही हर चैप्टर को पढ़ने से पहले कुछ प्री रिक्विजिट या फिर बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो कि आपको लर्न करने चाहिए। Permutations क्योंकि एक नया टॉपिक है, एक नया चैप्टर है, बिल्कुल ही एकदम फ्रेश आ रहा है आपके समक्ष, तो इसके बेसिक्स आपके प्रीवियस क्लासेस में अच्छे से कवर नहीं हुए होंगे, इन सेंस आठवीं नौवीं दसवीं में। इसीलिए हमने क्या किया था, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट जो कि यहाँ पे बहुत काम आएंगे उनका सेशन बनाया है। तीन चार सेशन है जहां पे आपको कॉन्सेप्ट भी समझाया है, क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कराए हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक मिल जाएगा, जाके देखिए। आपका जो फ्लो ऑफ लर्निंग है, आपका जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत ईजी हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए तो आज की कहानी का अपन शुभारंभ करते हैं। अपन आज के सेशन का एजेंडा क्या रखेंगे, Permutations को अच्छे से समझना है और बहुत सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है, एग्जाम्पल क्वेश्चंस को, जिसके बाद अगले सेशन में जब हम एक्सरसाइज करने जाएंगे तो फटाफट हमारे आंसर आ जाएंगे। क्लियर हो गई बात? चलिए बहुत बढ़िया। यहां पे देखो क्या लिखा है, each of the arrangements which can be made by taking some और all of the number of objects is called permutation. आपको पहली बात तो दोनों वर्ड का मीनिंग समझ में आना चाहिए, ठीक है। कॉम्बिनेशंस को अपन बाद में अप्रोच करेंगे तो उसको अभी से लाके मैं आपको कंफ्यूज नहीं करूंगा। First let's keep our focus on permutation. क्या कह रहे हैं यहां पे देखो, ईच, हर एक अरेंजमेंट, which can be made. कौन सा अरेंजमेंट करेंगे वो तो बाद की बात है, पर पहली बात क्या आ जाती है कि कौन से अरेंजमेंट्स पॉसिबल हैं जब आप किसी पर्टिकुलर नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स के कुछ, यहां पे लिखा है ना, by taking some और all of the numbers of objects is called permutation. For example मान लीजिए आपके पास तीन कलर के बॉक्सेस हैं, एक रेड है, एक ब्लू है और एक ग्रीन है। आपको इन तीन बॉक्सेस को अरेंज करना है, ठीक है। अब मैं जब permutation का कॉन्सेप्ट पढ़ूंगा तो मैं वहां पे पता लगाऊंगा कि कितने पॉसिबल वेज हैं जिनमें इन तीन बॉक्सेस को अरेंज किया जा सकता है। ये क्लियर हो गया। यही हमारा यहाँ पे एजेंडा रहता है हमेशा, ठीक है। तो जैसे मान लो यहाँ पे आपको देखो एग्जाम्पल दिया है, for example all permutation that is arrangement which can be made from the letters A B C. अब हमारे पास तीन लेटर्स हैं, इनमें से हमें टू एट अ टाइम लेके अरेंज करने हैं, ठीक है। ये लिखा है देखो अरेंजमेंट्स किसके, ए बी सी में से किन्हीं दो को एक बार में आप लोगे, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे एग्जांपल एक दिया गया है, जैसे मैंने कलर्ड बॉक्सेस का दिया था, इन्होंने लेटर्स का दिया है कि ए बी सी तीन लेटर्स हैं, इनमें से आपको दो एट अ टाइम लेने हैं तो क्या अरेंजमेंट बनेगा। तो यहाँ देखो इन्होंने कहा अगर आपको ये कॉन्सेप्ट ना पता हो, मान लो आपको permutation का कॉन्सेप्ट ना पता हो, तो आपने अगर कोई दो लेने हैं एक बार में, तो सबसे पहले आप क्या करोगे सर, ए बी को ले लोगे, ठीक है, उसके बाद बी सी को ले सकते हो, ठीक है, उसके बाद सी ए को ले सकते हो। अच्छा, आपने जैसे ए बी लिया तो आप गए ए से बी, लेकिन is that the only possible combination? Actually not, आप वापस भी तो आ सकते हो बी ए। सर दोनों सेम ही तो हुए, ऐसे कैसे सेम हुए भैया? ए बी और बी ए दोनों अलग केस माने जाएंगे। क्यों? क्योंकि इसमें ए पहले है, बी बाद में है, ठीक है ना। तो मान लो आप और आपके सिबलिंग हैं, तो किसका नाम पहले लिया जाएगा, किसका नाम बाद में लिया जाएगा, उससे ही तो पता चलता है ना कौन बड़ा है कौन छोटा है, है कि नहीं। तो ठीक वैसे ही अरेंजमेंट में आप सारे पॉसिबल केसेस को कंसिडर करने की कोशिश करते हो। Thus the number of permutations of three different objects taken two at a time is 6, ठीक है। तो यहां पे number of permutation, number of possible arrangement जिसको हम कह सकते हैं, अगर ये तो हो गया अपना स्पेसिफिक वर्ड जो कि मैथमेटिकली यूज होता है, पर अगर मैं समझने के लिहाज से देखूं तो बेसिकली यहां पे हम क्या कह रहे हैं, possible arrangements of three different objects, जबकि हम उसमें ले कितने रहे हैं एक बार में, दो ही ले रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे विचित्र विचित्र केसेस, ठीक है। जब आप तीन चीजों को अरेंज कर रहे हैं और उसमें तीन ले रहे हैं, एक बार में दो ले रहे हैं, एक ले रहे हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारे आपके पास केसेस आएंगे जिनको आप permutations के जो कॉन्सेप्ट है, जो फॉर्मूला है, जो लर्निंग है, उसके हिसाब से फिर अप्रोच करोगे। क्लियर हो गया ये मामला। तो कुल मिला के permutation में हम क्या समझते हैं, पहले वो एक छोटा सा हमें जो मीनिंग यहाँ समझ में आ रहा है वो ये कि जब हमें कुछ नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स दी जाती हैं और हमें उनका अरेंजमेंट करना होता है, तब हम permutation का कॉन्सेप्ट पिक्चर में लेके आते हैं, ठीक है। अब यहां देखो, all permutation which can be made from the letter C A T, हमारे पास तीन लेटर्स दे दिए हैं सी ए टी, जिसमें अब की बार हम सारे के सारे ले रहे हैं। पिछले बार वाले में हम कितने ले रहे थे, पिछले बार वाले में हम ले रहे थे कोई दो, अब की बार हम सारे के सारे ले रहे हैं तो भी हमारा मामला बनेगा, ठीक है। तो यहां देखिए नंबर ऑफ permutations यहां पे उन्होंने लिख के बताए हैं। एक्चुअली एग्जाम में हमें ऐसे लिखना नहीं पड़ता, एग्जाम में हमें केवल ये आंसर्स बताने पड़ते हैं कि कितने पॉसिबल कॉम्बिनेशंस होंगे, ठीक है। तो आपको ये सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशंस लिखने नहीं पड़ते हैं कभी भी एग्जाम में। इस पे मत डरिएगा कि सर मान लो कहीं आंसर आ गया 81 तो क्या मैं सारे लिखते बैठूंगा क्या? नहीं मेरे लाल, ऐसा नहीं करना है आपको। आपको केवल वो जो वैल्यू है, जो नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स है, वो बताने होते हैं सवालों में, ठीक है। अब यहां पे देखो इंपॉर्टेंट नोट एक दिया है, note that in a permutation the order of arrangement of objects is taken into account. अर्थात यहां पे ये क्या कह रहे हैं, देखिए जब भी आप permutation का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं तो उसमें ऑर्डर का बहुत ध्यान रखा जाता है। मतलब इनके हिसाब से अगर जैसे आप एबीसी वाला जो एग्जांपल कर रहे थे उसमें AB as a separate case count होगा and BA would be counted as a different case, right. और ये आपको क्यों याद रखना है, क्योंकि आपके लिए हो सकता है कि एबी और बीए एक बराबर है, पर गणित के हिसाब से ये एक बराबर नहीं है। इसमें कौन पहले आ रहा है कौन बाद में आ रहा है, इससे बहुत फर्क पड़ता है। ऐसे केसेस को अलग-अलग कंसिडर किया जाएगा जब तक सवाल में अलग से कुछ दिया ना हो। मतलब अगर सवाल में दिया है कि नहीं भैया ये एक ही केस माने जाएंगे, तब आप उनको एक गिनोगे, तब अलग तरीके से कुछ एक्स्ट्रा करके हम फाइनल आंसर बताएंगे, ठीक है। पर जब आप नॉर्मली permutation का कॉन्सेप्ट लगाते हैं तो permutation का कॉन्सेप्ट हमेशा ऑर्डर को यूनिक मानता है। इन सेंस ए बी को सेपरेट एक ऑर्डर मानेगा और बी ए को सेपरेट एक मानेगा। क्लियर है ये बात? ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें। चलिए अब यहां देखिए, Thus, in the above example one, AB and BA are different arrangement जो मैंने बोला। Second, in the second example आप देखोगे यहाँ पे CAT, CTA, ATC, ये तीनों बने तो उसी से ही है। फर्क क्या है इसमें, खाली अरेंजमेंट का है, किसी में C पहले है, किसी में C बाद में है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप डिफरेंट अजम्पशन ही, डिफरेंट केस ही मानोगे जब भी आप permutation के कॉन्सेप्ट का बाय अंडरस्टैंडिंग यूज करोगे, ठीक है। हालांकि अगर सवाल ऐसा आता है कि जिसमें आपको रिपीटेशन या ऐसे सेम जो आपके वो हैं ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी पोजीशन चेंज करने को आप नया केस नहीं मान रहे तो उस केस में हम कुछ एक्स्ट्रा कैलकुलेशन भी करेंगे। चलिए यहाँ देखिए, let R and N भी यहाँ पे कुछ permutation के बारे में दिया है जो कि हमें समझना बहुत जरूरी है, और इनफैक्ट सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हमारे सेशन का यहीं पे आ जाता है, यहीं से शुरू होता है अगले पांच मिनट के लिए मान लो आप। यहाँ देखो क्या बोल रहा है वो, let R and N be two positive integers and R की वैल्यू या तो वन से ज्यादा है, वन के बराबर है, या फिर एन से कम है। Then number of permutations of n different objects taken r at a time, repetition of objects not allowed, is denoted by NPR। अब देखो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज आ रही है, वो ये है, आपका पूरा चैप्टर जो है, जो पूरा permutation का जो कॉन्सेप्ट है वो इसके अराउंड रिवॉल्व करता है। क्या लिखा है इन्होंने? इन्होंने लिखा है कि भैया P represents the permutation, ठीक है, ऊपर जो n है वो ये रिप्रेजेंट करता है कि कितने हमारे पास ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, और नीचे जो r है वो ये रिप्रेजेंट करता है कि कितने हमें सिलेक्ट करने हैं, कितने हमें अरेंज करने हैं, ठीक है। जैसे हमारे पास जो ये लेटर्स वाला केस था, जब हमने पहले देखा ए बी सी वाला, तब हमें तीन लेटर्स में से कितनों को अरेंज करना था, दो को, तो हम उसको कैसे लिखते हैं, हम उसको लिखते हैं three P two. Is this clear? जो सेकंड वाला मामला था जिसमें हमें सी ए टी तीन लेटर्स दिए थे, उसमें हमें तीन में से तीन ही अरेंज करने थे। ये क्लियर है? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? जरा से भी नहीं सर, समझ में आ गया आपको? हाँ जी सर। तो ये जो एनपीआर है, it is the mathematical representation of permutation और अरेंजमेंट ऑफ थिंग्स, ठीक है। इसमें दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, पहला कि आपको कितने ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं, दूसरा उनमें से कितने सिलेक्ट करने हैं या कितने अरेंज करने रादर, ठीक है। क्लियर है ये बात? जी सर। एक और चीज, इस फॉर्मूला के तहत या फिर इस कॉन्सेप्ट के तहत आप रिपीटेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स अलाउ नहीं करते, ये क्लियर हो गया सर। रिपीटेशन ऑफ ऑब्जेक्ट मतलब आप ये नहीं बोलोगे कि मैं ए और ए को सिलेक्ट कर रहा हूं, अगर मुझे ए बी सी लेटर्स में से सिलेक्ट करने को बोला है तो ये रिपीटेशन कहलाता है, ये अलाउड नहीं है नॉर्मली जब हम permutation का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। हाँ, अगर किसी केस में वो अलाउड हो जाता है तो उस केस में हमारा सवाल के तरफ अप्रोच थोड़ा सा अलग हो जाता है, जिसका आपको आगे ज्ञान मिलेगा, चिंता न करें। चलिए, permutation when all objects are different. देखो यहाँ पे आपके पास फॉर्मूला आ गया, ठीक है। यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, यहाँ पे ये कह रहे हैं कि आपको permutation तब हम सिखा रहे हैं जब सारे objects, all objects are different. जब ऑल ऑब्जेक्ट्स डिफरेंट नहीं होंगे, उसमें से कुछ सेम हो जाएंगे तो मामला अलग हो जाएगा, वो भी अपन सीखेंगे। यहां देखिए, पहली थ्योरम आपके समक्ष आ रही है permutation की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चंस में आपको हेल्प करेगा। क्वेश्चन कह रहा है आपसे या थ्योरम कह रही है आपसे, the number of permutations of n different objects, n objects हैं हमारे पास, सबके सब डिफरेंट हैं, कोई किसी से मैच नहीं कर रहा है, सबकी यूनिक आइडेंटिटी है। Taken r at a time, repetition of object not allowed is given by. अब देखो यहाँ पे जो हमने लिखा था ना वो एनपीआर, उसको बहुत बार गणितज्ञ ऐसे भी लिखते हैं। कैसे? ये P यानी permutation ऑफ n कितने हैं, ठीक है, कॉमा कितने कितने अरेंज करने, तो एनपीआर यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है कि permutation ऑफ n objects में से आर ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करना। और इसका फॉर्मूला क्या हो जाता है, तो यहाँ पे देखो आप n, n minus one, n minus two and so on करके चलते हो तो आपको फॉर्मूला मिलता है फाइनली इन दी एंड कि permutation is n factorial upon n minus r factorial. ठीक है, तो हमारा जो फॉर्मूला हम वहां पे देख रहे थे कि permutation of out of n objects arranging r objects is always equal to n factorial divided by n minus r factorial. और अगर आपको याद हो तो हमने जब एक्सरसाइज 7.1 7.2 करी है तो उसमें ऐसे कैलकुलेशंस हमने बहुत बार किए हैं। Is this clear? Proof, अब देखो यहाँ पे प्रूफ है जिसको आपको रटना नहीं है, सिर्फ थोड़ा समझने के लिहाज से यहाँ पे दिया गया है ताकि आप बिल्कुल भी डिसकनेक्टेड ना फील करें। देखिए, the number of permutations of n different objects taken r at a time is same as the number of ways in which r vacant places can be filled by n different objects. Concept समझना, और ये आप पहले कर चुके हो। देखना, मैं अगर आपको याद दिलाऊं 7.1 7.2 में हमने क्वेश्चन किए कि मान लो अगर तीन लेटर्स हैं और उनमें से हमें दो को अरेंज करना है, ठीक है, तो तीन लेटर्स हैं और दो को अरेंज करना है, राइट। अब जब आप तीन लेटर्स में से दो को अरेंज करने की कोशिश कर रहे हैं तो पहले वाले प्लेस पे कितने ऑप्शंस अवेलेबल है आपके पास? तीन है सर, तो आपने यहां पे लिखा थ्री, ठीक है। दूसरे वाले प्लेस पे कितने ऑप्शंस अवेलेबल आपके पास सर? एक वहां बैठ गया तो यहां पे टू आना चाहिए। अब जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा है उसमें या तो एडिशन होता है या मल्टीप्लिकेशन होता है, डिपेंडिंग ऑन एंड वाला केस है या फिर और वाला केस है, ठीक है। अब जब आपको दो लेटर सिलेक्ट करने तो पहला भी सिलेक्ट करना है एंड दूसरा भी सिलेक्ट करना है, तो यहां पे आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, तो थ्री इंटू टू is six. और आपने भी देखा जब हम permutation की बात कर रहे थे तीन लेटर्स में से दो को सिलेक्ट करने की, तब भी हमारा आंसर सिक्स ही आया था। तो बस ये जो आपने मल्टीप्लिकेशन वाला नियम लगाया, अब ये तो बहुत छोटे छोटे केसेस में हो गया, पर जीवन में इतने सरल इतने आसान केस तो आएंगे नहीं, इसलिए हमने ये फॉर्मूला निकाला है जिसमें आप निकालते हैं कि यदि आपको एन ऑब्जेक्ट्स में से आर ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करना है तो आपका फॉर्मूला हो जाना चाहिए n factorial upon n minus r factorial. Is this clear? The first place can be filled up by in different ways because any one of the n objects, हाँ ठीक है, ये हमने अभी आपको एक्सप्लेन किया कि पहली प्लेस पे n आ सकते हैं, उसके बाद वाली पे n minus one होगा, जैसे हमारे केस में पहली पे थ्री आए, दूसरे पे थ्री माइनस वन यानी टू आए। सिमिलरली थर्ड प्लेस पे n minus two and so on, ऐसे ही मामला चलता रहेगा। और फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ काउंटिंग के हिसाब से इन सबको मल्टीप्लाई किया जाएगा, क्योंकि हमें सारे चाहिए केसेस, हमें केवल उनमें से कोई एक नहीं चाहिए। हमें अगर अरेंज करना है तो सबको अरेंज करना पड़ेगा ना, तो मतलब सबका मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए। इसीलिए हमारे पास ये फॉर्मूला आता है कि N P R is equal to n factorial upon r factorial. और ये सारी एक्टिविटी हम 7.1, 7.2 में एज अ प्रूफ भी कर चुके हैं। क्या मुझे ये सारे प्रूफ याद करने की आवश्यकता है? टू बी ऑनेस्ट नहीं, आपको बस कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि ऊपर n फैक्टोरियल आएगा, नीचे n माइनस आर फैक्टोरियल आएगा, जिससे कि आप चीजों को अरेंज कर सकते हैं। क्लियर है ये? अब ये देखो कुछ एक्स्ट्रा चीजें जो आपको पता होनी चाहिए, जैसे ये जो वर्ड है कोरोलरी, इसका मतलब होता है कि बेसिक कॉन्सेप्ट के अलावा आपको क्या-क्या पता होना चाहिए। तो जैसे आपको कोई बोल दे कि अगर आपको n ऑब्जेक्ट्स में से n को ही अरेंज करना है, मतलब सारे के सारे ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करना है, उस केस में आपका फॉर्मूला सीधे-सीधे हो जाता है n फैक्टोरियल। मतलब अगर कोई आपसे बोल दे कि आपके पास चार ऑब्जेक्ट्स हैं और आपको चारों को अरेंज करना है, किसी एक या दो को नहीं, या इन चार में से किसी तीन को नहीं, तो आपका जवाब होना चाहिए फोर फैक्टोरियल वेज में इनका अरेंजमेंट होगा, कंसिडरिंग ऑल ऑफ देम। ठीक है, तो यही यहां पे लिखा है कि एनपीएन मतलब एन ऑब्जेक्ट्स में से एन को ही अरेंज करना है, तो उस केस में आपका कैलकुलेशन करके आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा एन फैक्टोरियल। ठीक है, ये यहाँ पे देखो लिखा है putting r equal to n, जो कि हमने यहाँ पे किया, फॉर्मूले में रखा, तो हमारा आंसर आया एन फैक्टोरियल, क्योंकि नीचे जो हमारा डिनोमिनेटर है उसमें आ रहा है zero factorial which is equal to one. Is this clear? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? जरा सी भी नहीं सर, आपने ये भी रिवाइज किया है कि जीरो फैक्टोरियल वन होता है। चलो अब यहां पे देखो कुछ इंपॉर्टेंट रिमार्क है। We defined N P zero as equal to one, अर्थात अगर आपको, अगर आपको एन ऑब्जेक्ट्स में से एक भी अरेंज नहीं करना है, ठीक है, एक भी अरेंज नहीं करना है, तो आपका जवाब होगा N P zero which is equal to one. Sir ये वन क्यों आया? क्योंकि भैया देखो, अगर आपने एक भी इधर उधर कर दिया तो मतलब आपने कुछ ना कुछ अरेंजमेंट तो किया। मतलब अगर आपके पास ए बी सी है, मान लो फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने इनमें से किसी एक को भी हिला दिया, सी को यहां कर दिया, बी को यहां कर दिया, तो आपने कुछ ना कुछ अरेंजमेंट तो किया।
ठीक है, एक केस जहाँ पे वो जैसे थे वैसे ही रहेंगे, मतलब कोई फर्दर अरेंजमेंट नहीं हुआ है, इसलिए वहाँ पे लिखा आता है N P zero is equal to one, that is the number of permutations of n different objects taken nothing at all is taken as one. वो एक केस जहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ऐसा कोई केस तो होगा ना जहाँ पे आप कुछ भी नहीं कर रहे हो। Counting the number of permutations is merely counting the number of ways, जैसा कि हम पहले भी कर चुके हैं, in which some or all the objects taken at a time are arranged. Very good. Arranging no objects at all is the same thing as leaving behind all the objects, and we know that there is only one way of doing so. मतलब जो जैसा था उसको वैसा ही रख दिया, तो वो भी एक तरीके से हुआ तो एक अरेंजमेंट ही ना। अब आपने जो गिवन अरेंजमेंट था उसे टच नहीं किया, मतलब उसे डिस्टर्ब नहीं किया। डिस्टर्ब करोगे तो नया अरेंजमेंट बनेगा, पर जैसा था वैसा का वैसा आपने रख दिया तो वही अरेंजमेंट कंटिन्यू हो रहा है, तो उसको आप एक केस मानोगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, thus the formula NPR is n factorial upon n minus r factorial is meaningful for r equal to 0 also, ठीक है। तो कल को अगर एमसीक्यू में आता है कि NPR is not meaningful for r equal to 0, true और फॉल्स, तो आप इजीली बता सकते हो। या फिर मान लीजिए अगर कल को बोर्ड आपको असर्शन रीजन क्वेश्चन देता है तो वहाँ पे इसको एज अ रीजन लेके आपको कोई स्टेटमेंट दिया जा सकता है जिसका आपको जवाब देना पड़ेगा, ठीक है। पर ये स्टेटमेंट आपको समझ में आना चाहिए क्या कह रहा है बहुत सिंपल भाषा में, कि चीजें जैसी आई थी, ठीक है, मतलब जब आई होंगी तब भी किसी ना किसी ऑर्डर में तो आई होंगी, तो उस ऑर्डर को अगर हम बिना छुए बिना कुछ भी उसमें चेंजेस किए वैसा का वैसा ही आगे बढ़ा रहे हैं, तो हमने भी एक अरेंजमेंट बनाया। उस अरेंजमेंट में जो चल के आ रहा था, जो पहले से था वैसा ही वैसा मामला रहा, तो उसको भी हम एज वन केस कंसिडर करेंगे। Is this clear? For example अगर मैं आपको याद दिलाऊं, मैंने एग्जाम्पल लिखा था कि यहाँ पे कि आपके पास तीन बॉक्सेस हैं, रेड ग्रीन ब्लू, याद आया जी सर। तो ये क्या हुआ, ये भी तो एक अरेंजमेंट ही हुआ ना, जिसमें एक कलर का बॉक्स पहले, फिर दूसरे कलर का, फिर तीसरे कलर का है। तो ये जो अरेंजमेंट आया है ये भी तो एक possible arrange way of arranging things है, तो इसी को आप वन मान के अपना आंसर बताते हैं, ठीक है। क्लियर है ये बात अच्छे से? हाँ जी सर, चलिए बहुत बढ़िया। अब हमारी सेकंड थ्योरम क्या कह रही है देखो, the number of permutations of n different objects taken r at a time repetition of objects allowed. जब आपको ऑब्जेक्ट्स का रिपीटेशन अलाउड होता है तब आपका जवाब क्या आता है, तब आपका जवाब आता है two n to the power r. अगर आपको याद हो हमने पिछले एक्सरसाइज में बहुत सारे क्वेश्चन किए थे जहाँ पे हमारा आंसर आ रहा था maybe two power six, five power four, something like that. उस केस में क्या होता है, वो ऐसे आंसर कब आते हैं जब आपको ये पता चलता है कि आपको रिपीटेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स अलाउड है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको याद हो बॉल्स वाले एग्जाम्पल में, बॉल्स वाले क्वेश्चन में जो बॉल है उसके पास चॉइस है, वो किसी भी बॉक्स में जा सकती है, ठीक है। मान लो वो बॉक्स थ्री में गई, एग्जाम्पल के तौर पे जो पहली बॉल थी वो बॉक्स थ्री में जाके बैठ गई। जो बॉक्स, जो बॉल टू है, जो सेकंड बॉल होगी, उसके पास अभी भी ऑप्शन है कि वो बॉक्स वन में जाए, टू में जाए, थ्री में जाए या फिर फोर में जाए। तो भैया बॉल के पास ऑप्शन अलाउड है, बॉल के पास repetition of the boxes allowed है, इसलिए उन केसेस में हमारा आंसर आता है n to the power r. Is this clear? थोड़ी सी चीजें आपको लगेंगी कि सर बहुत वेवर्ड जा रही है, मतलब हमारे पास सब कुछ डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, तो हम इसको और बेटर वे में कब समझेंगे, जब हम एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो बस पांच मिनट और अपन ये पहले थ्योरी वाला पार्ट सब निपटा लें, फिर अपन जब क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे तो इजीली कनेक्ट करके सब समझ जाएंगे। चलिए यहाँ पे क्या कह रहा है, द नंबर ऑफ प्रूफ की बात कर रही है जो कि समझना जरूरी है। The number of permutations of n different objects taken r at a time is same as the number of ways in which r vacant. ठीक है, वही जो बोल रहा था कि जब आप आर वेकेंट प्लेसेस को फिल करने के लिए एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स का यूज करते हैं, लेकिन क्योंकि रिपीटेशन अलाउड है तो अगर कोई ऑब्जेक्ट फर्स्ट प्लेस पे बैठ भी गया तो उसके पास स्टिल ऑप्शन है कि वो कहीं और भी जाके या वो प्लेस कहीं और भी फिल हो सकती है, ठीक है। अब यहां पे देखो आपको पूरी कहानी लिखी है, तो यहां पे आपका आंसर क्या आएगा, एन वेज में हर एक उस पे हो रहा है, चाहे फर्स्ट हो, सेकंड हो, थर्ड हो, तो हमारा आंसर आना चाहिए n to the power r. इसकी और क्लियर अंडरस्टैंडिंग हम जब एग्जांपल्स करेंगे तब जरूर बनेगी, ठीक है। अब यहां देखो तो by fundamental principle of counting क्या होता है, क्योंकि आपको सारी प्लेसेस फिल करनी है, पहली भी, दूसरी भी, तीसरी भी, तो इसलिए आप मल्टीप्लाई करोगे और आपका आंसर आएगा n power r ways. Clear है ये? जी सर। अब देखो यहाँ पे कितने मतलब मजे, मतलब उसकी बात है, क्या कह सकते हो अपन, फन की बात है कि आपने ये सारी चीजें करी है, मतलब आपने 7.2 में permutation स्टार्ट कर दिया था, आपने वहां पे क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर दिया था, पर आपको पता भी नहीं चला था कि हम permutation के ही क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। इट इज जस्ट दैट कि अपन ने उसको out of understanding of a normal concept, जिसको बिना कोई टैग दिए, बिना कोई नाम दिए हमने समझा और हमने उसको फिर सारे क्वेश्चंस को सॉल्व किया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए कुछ पहले फॉर्मूलाज यहाँ पे हमें आंसर निकालना है इनका, उसके बाद हम थोड़े ऐसे क्वेश्चन पे आएंगे वर्ड प्रॉब्लम पे या सिचुएशन वाले क्वेश्चन पे जो कि आपको ज्यादा बेनिफिशियल होगा। सबसे पहला देखो कह रहा है सिक्सटी पी फोर्टी एट, क्या कहता है हमारा फॉर्मूला? सर हमारा फॉर्मूला कहता है कि N P R is equal to n factorial upon r n minus r factorial. याद आया? जी सर बिल्कुल याद है। तो इसके हिसाब से आपके n की वैल्यू है यहां पे, तो हम लिख रहे हैं here n कितना है भैया? सर n है 60 और आपका p है 40 और r है 48। और p किस लिए यूज होता है?
सर पी तो होता है इस बात के लिए कि भैया आपके पास कितना क्या करना है, permutation करना है कि क्या करना है, ठीक है। तो इसके हिसाब से आप लिखोगे 60 P forty eight would be equal to 60 factorial upon कितना सर, 60 माइनस 48 फैक्टोरियल, राइट, यही होगा जी सर। चलिए तो यहां पे आप लिखोगे 60 फैक्टोरियल ऊपर और नीचे आप लिखोगे 60 माइनस 48, मतलब लगभग कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा 12 फैक्टोरियल। क्लियर है ये? आप इसको फर्दर सॉल्व करेंगे क्या? देखो मेरे हिसाब से अगर एक नंबर का सवाल आता है तो मत ही करना इसके आगे, क्योंकि बहुत मेहनत लगेगी। कहाँ 60 से लेकर जाओगे नीचे 12 तक, कहाँ चीज़ों को कैंसिल करोगे और कैसे आंसर निकालोगे। उससे बेटर क्या है इतना छोड़ देना। टीचर अगर बाय चांस आधा नंबर कट भी करती है तो आपका कोई बहुत भारी नुकसान नहीं होगा। अब देखो 60 पी टू कह रहा है, इस केस में क्या होगा सर, फॉर्मूला तो वही रहेगा, तो ऊपर आएगा 60 फैक्टोरियल, नीचे आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर 60 माइनस टू फैक्टोरियल, राइट है ना। तो इसका आंसर क्या आएगा सर, इसका आंसर आएगा 60 अपॉन 58 फैक्टोरियल। या अब यहां पे मुझे क्योंकि हो सकता है मेरे पास स्कोप हो तो मैं 60 और 59 को अलग कर दूंगा और आगे लिख दूंगा 58 फैक्टोरियल, क्योंकि वही कारवा चलता रहेगा, ठीक है। होल डिवाइड बाय कितना होगा 58 फैक्टोरियल, ठीक है। अब आपको इतना गणित तो पता ही है कि 58 फैक्टोरियल 58 फैक्टोरियल से कैंसिल, 59 इंटू सिक्स करोगे तो प्रोबेबली मेरे हिसाब से आना चाहिए सिक्स नाइन द फिफ्टी फोर, चार यहाँ पांच ऊपर, छह पंजे तीस, पांच पैंतीस, तो ये हो जाएगा three five four zero as our answer for the second part of the question, ठीक है। इसमें पॉसिबल था तो मैंने कैंसिल करके आंसर निकाल दिया, ऊपर वाले में पॉसिबल नहीं था तो मैंने उसको छोड़ दिया। अब आप खुद सोचो, आपको 60 में से केवल दो चीजों को अरेंज करना है, कितना मुश्किल होगा सर? बहुत आसान होना चाहिए क्योंकि 3940 वेज में हमारा आंसर आएगा। तो ये नहीं कि जितने कम अरेंज करने होंगे उतनी ज्यादा पॉसिबल होंगे ना, जितने ज्यादा अरेंज करने होंगे। देखो पहले वाले में लिखा है 48 को अरेंज करो, तो 48 को अरेंज करने में आपको इतना बड़े पॉसिबल कॉम्बिनेशन आएंगे, 60 फैक्टोरियल अपॉन 12 फैक्टोरियल। शायद कैलकुलेटर भी निकालने से इसको मना कर देगा क्योंकि 60 फैक्टोरियल बहुत बड़ा वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। 1 से लेकर 60 तक लगातार मल्टीप्लाई करते जाना, मतलब इट्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टास्क। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर। एग्जाम्पल 1 हमारा समाप्त हो गया। एग्जाम्पल 2 आपको कह रहा है एन की वैल्यू बताओ यदि यहाँ पे permutation के कॉन्सेप्ट और फॉर्मूला का यूज करके कुछ आपको जानकारी दी है तो। चलिए शुरू हम कैसे करेंगे इसको, तो शुरू हम करेंगे भैया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ये हम कर रहे हैं सबसे पहला वाला पार्ट, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो according to question N P four, ठीक है, अपॉन एन पी फाइव is equal to one is to two. ठीक है, ये आपके पास रेशियो दिया है। कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे sir? Using N P R, that is N में से आर चीजों को अरेंज करना, is equal to n factorial upon n minus r factorial. ठीक है, वी गेट क्या प्राप्त होगा भैया हमें इससे? सर हमें इससे ये प्राप्त होगा कि ऊपर आ जाएगा एन फैक्टोरियल, उसके नीचे आएगा यहाँ पे एन माइनस फोर फैक्टोरियल, ठीक है, और होल डिवाइड बाय फिर से एक और बार आएगा एन फैक्टोरियल अपॉन उसके नीचे आएगा डिवीजन में एन माइनस फाइव फैक्टोरियल। इतना क्लियर है? Is equal to one upon two का रेशियो या टू वन अपॉन टू का रेशियो चल ही रहा है। कुछ चीजें कैंसिल होंगी, बिल्कुल होंगी सर, क्योंकि एन फैक्टोरियल ऊपर भी है नीचे भी है तो कैंसिल होना बनता है। ठीक है, वन बाय टू वैसा का वैसा रहेगा। और आप क्या कर सकते हो सर, हमने ये सीखा है कि जब हम फैक्टोरियल से कोई सबसे बड़ी वैल्यू बाहर निकालते हैं वो एक कम हो जाता है, तो उसके हिसाब से मैं क्या करूंगा, मैं न्यूमरेटर के डिनोमिनेटर में, जो न्यूमरेटर में फ्रैक्शन है उसके डिनोमिनेटर से एन माइनस फोर कॉमन ले रहा हूं। और मैंने क्या सीखा है कि जब भी हम एक वैल्यू बाहर निकालते हैं तो वो एक से कम हो जाता है, तो माइनस फोर को एक कम किया तो माइनस फाइव, नीचे one upon n minus five factorial पहले से एग्जिस्ट कर रहा है। अब मेरा मन क्या कह रहा है कि सर सबसे पहले तो इन दोनों को कैंसिल कर दो ताकि हमारे पास मिनिमम वैल्यूज आए सॉल्व करने को। इक्वल टू कितना है भैया? सर इक्वल टू है वन बाय टू। चलिए बचा क्या सर, इधर नीचे का फ्रैक्शन पूरा गया, ऊपर का केवल one upon n minus four बचा और इधर है वन बाय टू। आपने किया cross multiply, two equal to n minus four, n की वैल्यू आ रही है टू प्लस फोर यानी सिक्स के बराबर। क्या हमारा आंसर मिल गया हमें? हाँ जी सर। चलिए पहला पार्ट हमने कर लिया, हम करेंगे स्क्रीन को clear and let's move to next question. चलिए इसका बी पार्ट आपसे क्या बोल रहा है, सेम ही क्वेश्चन है, मतलब सेम ही चीजें करनी, बस खाली लिखने का तरीका थोड़ा चेंज कर दिया है, तो आपको घबराना नहीं है, बस ध्यान रखना है कि आपको इन दोनों ही केसेस में चाहे कोई ऐसे लिख के दे या फिर इस पैटर्न में लिख के दे, चीजें सेम ही चलती हैं। ठीक है, चलिए तो बी पार्ट का यहाँ पे हम सॉल्यूशन करते हैं। सबसे पहले हम बोलेंगे भैया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है, हम क्या बोलेंगे कि P n comma four is equal to twenty into P of permutation of n comma two. अब हम फॉर्मूला कौन सा यूज करेंगे, देखो अब जैसा दिया है वैसा यूज करना, तो हम बोलेंगे using P n comma r which is equal to n factorial, जिसको कुछ लोग ऐसे भी लिखते हैं, अपॉन n minus r factorial, ठीक है, वी गेट. सर लेकिन आपने तो पिछले वाले क्वेश्चन में n फैक्टोरियल ऐसे लिखा था। देखो सेम चीज को लिखने के बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे अंग्रेजी के बहुत सारे शब्दों में, जैसे हम कहते हैं ना ब्रिटिश इंग्लिश में स्पेलिंग अलग होती है और अमेरिकन इंग्लिश में स्पेलिंग अलग होती है, लेकिन मीनिंग दोनों का सेम ही होता है। ठीक वैसे ही मैथ्स में भी चलते रहता है, ऐसी कोई बात नहीं है। चलिए तो इसके हिसाब से आप लिखोगे यहाँ पे n फैक्टोरियल अपॉन नीचे आ जाएगा आपके पास n minus four factorial is equal to twenty into, अब इसमें फॉर्मूला लगाएंगे तो ऊपर आएगा n फैक्टोरियल और नीचे आएगा यहाँ पे n minus two factorial, right जी सर। चलिए अच्छा, बहुत लोग पता क्या करते हैं जल्दबाजी में n फैक्टोरियल लिखते हैं और उसके बाद फिर वो एक्सक्लेमेशन मार्क वाला भी लगा देते हैं, तो उससे क्या होता है कंफ्यूजन हो जाता है बहुत बार लोगों को, ठीक है। आप ऐसी गलती मत करना, मतलब इन सेंस कुछ लोग पता है क्या लिख देते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, देखो ऐसे लिख देते हैं n फैक्टोरियल, मतलब दो दो बार फैक्टोरियल लगा दिया आपने, तो ये कोई सेंस नहीं बनाता है, इसमें आपको उल्टा टीचर थोड़ा सा वेयर्ड नजर से ही दिखेगा। चलिए अब यहां देखिए, सबसे पहले तो मुझे ये दिख रहा है कि n minus n factorial n factorial पूरा पूरा कैंसिल। सेकेंड थिंग, क्योंकि मैंने पहले फैक्टोरियल का कॉन्सेप्ट पढ़ के रखा है तो मैं इजीली यहाँ पे चीजों को सॉल्व कर लूंगा। मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पे n माइनस फोर फैक्टोरियल को एज इट इज रहने दो, और यहाँ पे जो ये n माइनस टू फैक्टोरियल है इसको आप थोड़ा सा एक्सपैंड करेंगे तो आप लिखेंगे n माइनस टू, और हमने क्या पढ़ा है, जब आप फैक्टोरियल में सबसे बड़ी वैल्यू को बाहर खींचते हैं तो अंदर एक से कम हो जाता है, तो minus two minus one would be minus three, पर आपने माइनस थ्री भी बाहर खींच लिया तो वो हो जाएगा minus three minus one that is minus four. तो यहां से आपने n माइनस टू में से दो टर्म बाहर खींच लिए, जिसके बाद आपको दोनों तरफ देखने को मिल रहा है n माइनस फोर फैक्टोरियल, तो आप कैंसिल कर दोगे। अब हमारा गणित कहता है कि भैया क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हो जाना चाहिए, तो हम यहां पे लिखेंगे n minus two multiplied with n minus three should be equal to twenty. Brackets को ओपन अप करोगे आप, आपको मिलेगा n square minus two n minus three n plus six is equal to twenty. क्या यहां तक कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं सर। आपने इसको फर्दर सॉल्व किया तो आपको मिलेगा n square minus five n plus forty, नहीं सॉरी प्लस नहीं सर, माइनस फोर्टीन, कैसे? प्लस सिक्स माइनस ट्वेंटी होगा सर। कृपया तेज ना चले, अगले स्टेप में लिख लें, ये मैं खुद से बोल रहा हूँ। मैं अभी यहाँ पे तेज चल रहा था कि डायरेक्टली सॉल्व करता हूँ, पर नहीं, देखो दुर्घटना से देर भली। तो यहाँ पे आप बोलोगे n square minus five n minus fourteen equal to zero. अब मुझे इस इक्वेशन को सॉल्व करना है और उसको सॉल्व करने की प्रतिक्रिया या प्रक्रिया क्या है, प्रतिक्रिया तो क्या होता है, रिएक्शन होता है ना। हाँ, तो प्रक्रिया कुछ ऐसी है सर कि आप माइनस फाइव को कुछ इस प्रकार से ब्रेक करेंगे कि आपको मल्टीप्लाई करने पे फोर्टीन मिल जाए और ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे फाइव माइनस फाइव मिल जाए। देखिए ऐसे कुछ हो रहा है क्या? हाँ जी सर, आपने पहले दोनों में से n कॉमन लिया, अंदर आएगा n माइनस सेवन, यहाँ पे आपने प्लस टू कॉमन लिया, अंदर आएगा n minus seven is equal to zero. आपके दो factors, one is n minus seven, the other one is n plus two. आ गए दोनों फैक्टर? जी सर। तो n की वैल्यू कितनी सर? n की वैल्यू आएगी या तो सेवन या फिर माइनस टू। क्लियर है ये? अब माइनस टू कभी भी फैक्टोरियल के अंदर नहीं आ सकता, ये आपको पहले से पता है, तो n माइनस टू हो जाएगा रिजेक्ट। तो इस केस में आपका आंसर आएगा therefore n is equal to seven आना चाहिए। माइनस टू को आप क्या बोलोगे? माइनस टू को आप बोलोगे कि भैया आप हो गए हैं बहुत ही दुख के साथ रिजेक्टेड। ठीक है, रीजन बीइंग कि भैया n फैक्टोरियल में कभी भी नेगेटिव नहीं आता, हमेशा जीरो आ सकता है मिनिमम, उसके अलावा पॉजिटिव वैल्यूज ही आती हैं। ठीक है, चलिए स्क्रीन यहाँ पे क्लियर करेंगे। हमारा ये वाला सवाल समाप्त हो गया, एग्जाम्पल टू। एग्जाम्पल थ्री, अब देखिए यहाँ पे ये जो सारे एग्जाम्पल्स हम कर रहे हैं, आपको लग रहा होगा कि सर आपने पढ़ाया तो बहुत बड़ी बड़ी बातें कि ऐसे केसेस होते, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स होते, लेकिन यहाँ पे आप सॉल्व तो आप कुछ और ही करा रहे हो। ये हम इसलिए सॉल्व कर रहे हैं ताकि आपके बेसिक्स स्ट्रांग हो जाएं कि फॉर्मूला को कैसे यूज करना और कैसे सिचुएशन वाइज सॉल्व करना है, ताकि कल को जब आप वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करोगे या कोई ऐसा क्वेश्चन सॉल्व करोगे जहां पे इनका एप्लीकेशन होगा तो आप उसको जल्दी कर पाओगे। ठीक है, यहां देखिए आपको दिया कि r की वैल्यू पता लगाओ यदि ये आपके पास सिचुएशन है तो। सबसे पहले क्या लिखोगे सर? हम लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यानी सवाल के हिसाब से इन्होंने क्या बोला, 22 पी आर प्लस वन, यानी आपको 22 में से आर प्लस वन अरेंज करने हैं अपॉन, क्योंकि रेशियो दिया है ना, तो 20 P R plus two is equal to eleven upon fifty two. ठीक है, यही है सवाल। हाँ जी सर, क्या करेंगे सर? फॉर्मूला यूज करेंगे तो हम बोलेंगे using N P R is equal to N factorial upon N minus R factorial, जिसको हम ब्रैकेट में बंद करते हैं ताकि कुछ भी कंफ्यूजन ना हो। वी गेट, ठीक है, क्या होगा भैया हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा सर, ऊपर अगर आप देखोगे ट्वेंटी फैक्टोरियल अपॉन ट्वेंटी, देखो ब्रैकेट में लिखना भैया ट्वेंटी माइनस आर, तो अगर मैं यहाँ पे दो तरह के ब्रैकेट्स का इस्तेमाल करूं तो ज्यादा बेटर होगा। तो मैंने लिखा twenty in a square bracket मैंने शुरू किया, माइनस ऊपर है आर प्लस वन, तो आपने लिखा आर प्लस, सॉरी ट्वेंटी टू है सर, ट्वेंटी नहीं है, तो आपने लिखा यहाँ पे ट्वेंटी टू फैक्टोरियल और यहाँ पे भी ट्वेंटी टू, ठीक है, twenty two minus R plus one, और यहाँ पे हमने उसको बंद किया आर प्लस वन को क्योंकि वो माइनस साइन है उसके आगे, तो कहीं कुछ कंफ्यूजन ना हो जाए इसलिए, और फिर फैक्टोरियल का sign is getting divided by अब यहाँ पे देखोगे अब नीचे का नीचे से 20 फैक्टोरियल है। चलिए तो आपने लिखा 20 फैक्टोरियल, तो ऊपर एक जगह 22 था, एक जगह 20 था, इसलिए हमारे फॉर्मूले के हिसाब से भी एक जगह पे 22 फैक्टोरियल आया, एक जगह पे 20 आया, और नीचे लिखा मैंने यहाँ पे अगर मैं सॉल्व करूं इसको तो 20 माइनस ब्रैकेट के अंदर कितना आना चाहिए सर, आर प्लस टू, क्योंकि आर की वैल्यू ही है वहां पे आर प्लस टू, तो हम कुछ कर नहीं सकते उसमें, है ना। ये bracket close factorial and this is equal to eleven upon fifty two. चलिए कुछ चीजें यहाँ पे हमारे सामने आ गई हैं, अब थोड़ा सा हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और अपना आंसर निकालने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे हम एक काम करते हैं, पार्टीशन ड्रॉ कर देते हैं ताकि इजीली ब्लैक बोर्ड को यूज कर पाए। देखो आगे क्या होगा, ऊपर जो 22 है उसको मैं थोड़ा सा एक्सपैंड कर रहा हूं, 22 into twenty one into twenty factorial, इतना क्लियर है जी sir. This is divided by 22 minus R, ठीक है, माइनस वन। अब ये क्या हुआ, ये आपने फॉर्मूला जो माइनस साइन था उसको आर के अंदर ले गए आप, ठीक है। पहले हमने बाहर को छोड़ा था क्योंकि माइनस साइन के हिसाब से दोनों के साइन चेंज होते, तो कोई डाउट ना हो, कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हमने उसको ऐसा छोड़ा था। नीचे 20 फैक्टोरियल एज इट इज है, ठीक है, और इसके नीचे जो ब्रैकेट है उसके अंदर आ जाएगा 20 minus R and minus two, ठीक है, factorial, and this is equal to again eleven by fifty two. थोड़ी सी मेहनत है पर अगर हम बहुत ही संयम से करेंगे तो हमारा आंसर बिल्कुल ठीक आएगा। चलिए अब यहाँ देखिए, सबसे पहले जो कैंसिल होना चाहिए वो ये है 20 फैक्टोरियल इधर भी है और इधर भी आप कैंसिल कर दो, ठीक है। अब हमने जो गणित पढ़ा है उसमें हमें सिखाया जाता है कि जो न्यूमरेटर है वो तो एज इट इज रहता है, ठीक है। तो ये हमारा न्यूमरेटर का फ्रैक्शन आ गया, नीचे आ गया, यहाँ पे देखोगे 22 minus one is 21 minus R factorial, ठीक है। नीचे वाले फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल हो जाता है, तो नीचे वाले फ्रैक्शन का जब हम रेसिप्रोकल करेंगे तो ये हो जाएगा 18 माइनस आर फैक्टोरियल और यहाँ पे है अपॉन वन, ठीक है। इतना क्लियर है जी sir. And this is equal to 11 upon fifty two. अब जो मुझे गणित आता है उसमें 11 और 52 एक दूसरे को, 11 और 22 एक दूसरे को पहले से जानते हैं, तो 11 वन जा 22, यहाँ पे हो जाएगा 11 टू जा, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई करके 21 इंटू टू किया आपने तो ये हो जाएगा 42, ठीक है। नीचे हम क्या करेंगे सर, हमने यही सीखा है कि एक एक से माइनस करते जाओ, ठीक है। तो अब 21 माइनस आर क्लियरली बड़ी वैल्यू है और वो 18 माइनस आर छोटी वैल्यू है, तो अब बड़े से छोटे की तरफ जाएंगे तो आप पहले एक निकालेंगे तो आप लिखेंगे 21 माइनस आर, ठीक है। फिर आप निकालेंगे एक और which would be 20 minus R, ठीक है। फिर आप निकालेंगे एक और which would be 19 minus R and then आपके पास आएगा फाइनली 18 माइनस आर. ये आपने क्या किया, आपने एक एक से कम करते गए आप, है ना।
ऐसा ही करना चाहिए। हाँ जी सर, क्योंकि फैक्टोरियल का मतलब होता है एक एक से कम करना, तो जब आप एक एक को बाहर निकालते जाएंगे तभी तो वो कम होते जाएंगे। और ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं किससे, तो ये जनाब मल्टीप्लाई हो रहे हैं 18 माइनस आर फैक्टोरियल से, ठीक है, और ये है डिवीजन में 1। अब आप क्या करोगे सर, अब हम ये कर सकते हैं यहाँ पे कि हमारे पास ऊपर यहाँ पे क्या आना चाहिए सर, यहाँ पे आना चाहिए वन अपॉन फिफ्टी टू। कितने लोगों को ये समझ में आया? एक बार दोबारा देखो ध्यान से। मेरा मामला चल रहा था एनपीआर फॉर्मूला के तहत, मैंने उसी फॉर्मूले का यूज करके जहां जहां पे यहाँ पे आर प्लस वन और आर प्लस टू लिखा था वहां पे उसको रिप्लेस किया, फॉर्मूले में देखा हमारे पास क्या क्या वैल्यू आ रही है और उस हिसाब से फिर हमने कैंसिलेशन स्टार्ट किया, ठीक है। अब मैं क्या देख रहा हूं कि दोनों के पास 18 माइनस आर फैक्टोरियल उपलब्ध है, ठीक है, तो वो पूरे के पूरे हो जाते हैं कैंसिल। और आपके पास अब बच क्या रहा है, तो सर इधर बच रहा है 42 अपॉन, यहां पे आप लिख रहे हैं 21 minus R into twenty minus R into nineteen minus R, ये तीन आपके पास बच रहे हैं, ठीक है। And this would be equal to how much, this would be equal to one upon fifty two. चलिए 52 को अगर आप वहां भेजते हैं 42 के पास और इन सबको वहां लेके जाते हैं तो शायद हमारे पास कुछ सॉल्वेबल चीजें आए। तो हम यहाँ पे बोलेंगे भैया देखो 42 into fifty two is equal to कितना sir, it is equal to 21 minus R, ठीक है, फिर आप बोलोगे 20 minus R and then lastly 19 minus R, ठीक है। अब अगर आप देखो क्या कर सकते हो, दो ऑप्शन है, या तो इन तीनों ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करके कुछ बड़ा सा आर क्यूब वाला टर्म लेके आओ, फिर उसको सॉल्व करो, आंसर निकालो, या फिर दूसरा तरीका यह है कि आप 42 और 52 का जो मल्टीप्लीकेशन है ना, इसको जरा थोड़ा सा अपने हिसाब से एडजस्ट करो, ठीक है। अब देखो वो हम कैसे करेंगे, ये वाला पार्ट मैं हटा दूं क्योंकि अपने किसी काम का है नहीं, यहाँ पर से फॉर्मूला यूज किया है तो यहाँ भी कुछ ज्यादा काम का है नहीं, आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो ही गई होगी कि फॉर्मूला सीधा सीधा अप्लाई करके आंसर निकालने का प्रयास किया। चलिए यहाँ देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करते हुए मैंने 42 को लिखा 6 इंटू सेवन, ठीक है, एंड 52 को लिखा मैंने 13 इंटू फोर। आप एक बार चेक करो, व्हाट इज 52, 13 फोर सा फोर थ्री सा ट्वेल्व, टू यहाँ वन ऊपर, फोर वन फोर फाइव, करेक्ट, ठीक है। अब ये है इक्वल टू कितना सर, ये है equal to 21 minus R, ठीक है, and then 20 minus R and then 19 minus R, इन तीनों के मल्टीप्लीकेशन के बराबर, ठीक है। ये जो 4 है इसको भी मैं थोड़ा सा ब्रेक कर रहा हूं, तो 6 into seven into thirteen into two into two कर दिया मैंने, और ये अभी भी किसके बराबर चल रहा है, ये अभी भी चल रहा है 21 minus R, 20 minus R and then 19 minus R के।
ठीक है। अब आप यहाँ पे देखो इसको, जब आप ये टू को एक एक के पास भेजोगे तो आपको एक मिलेगा सेवन इंटू टू का कॉम्बिनेशन, ठीक है, एक मिलेगा थर्टीन का कॉम्बिनेशन और एक मिलेगा सिक्स इंटू टू का कॉम्बिनेशन। तो बेसिकली यहाँ पे जो मुझे तीन फैक्टर्स का मल्टीप्लीकेशन मिल रहा था, यहाँ पे भी मैं वही तीन फैक्टर्स का मल्टीप्लीकेशन लाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये आया ट्वेंटी वन माइनस आर, ये आया ट्वेंटी माइनस आर और ये आया नाइनटीन माइनस आर. करेक्ट है ये? जी सर। अब यहाँ देखिए seven two is fourteen into thirteen into twelve is equal to twenty one minus r, twenty minus r and then nineteen minus r. अब आता है सवाल का सबसे इंपॉर्टेंट मोड। मैंने देखो जो 14 था उसको मैं क्या 21 माइनस सेवन लिख दूं, चलेगा? 13 को लिखा मैंने 20 माइनस सेवन एंड 12 को लिखा मैंने 19 minus seven. So what I can observe is कि जैसे इस तरफ मुझे मिल रहे हैं 21 minus r, 20 minus r and 19 minus r, it is very clear that r की वैल्यू होनी चाहिए बेस्ड ऑन दिस एंटायर जो हमने यहाँ पे मेहनत की कि आर की वैल्यू होनी चाहिए सेवन। इज दिस क्लियर? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? जरा सी भी नहीं सर। देखो मैंने क्या किया, पहले मैंने जितना पॉसिबल हो सके कैंसिल करने की, सिंप्लीफाई करने की कोशिश की, तो मुझे रिजल्ट में कुछ ऐसा मिला कि 42 into fifty two is equal to these three factors, ठीक है, that is 21 minus r, 20 minus r and 19 minus r. तो 42 इंटू फिफ्टी टू को मल्टीप्लाई करके फिर वहां पे वो तीन फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करके एक आर क्यूब वाली इक्वेशन लाने की जगह मैंने थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करके उस 42 और 52 के मल्टीप्लीकेशन को अलग-अलग नंबर्स के मल्टीप्लीकेशन में ब्रेक किया। फिर उसके बाद मैंने उनकी पेयरिंग करी कुछ इस प्रकार कि वो थोड़े से मैच कर जाए हमारे एंड ऑफ द रिजल्ट से, ठीक है, हमारा जो फाइनल रिजल्ट है उससे। तो जब उससे मैच करने की मैं कोशिश कर रहा था तो मुझे एक जगह पे मिला 14 13 12, जो मुझे सिमिलर लगा to a pattern which is followed by this side, that is 21 minus r, that is 21 minus 7, 20 minus 7 and 19 minus 7। इतना क्लियर है? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? जरा से भी नहीं सर, आराम से हो गया और आर की वैल्यू मिल गई हमें सेवन। ये एक तरीका है, आप वो इक्वेशन बना के सॉल्व करके करेंगे तब भी वो आपका आंसर होगा, वो भी ठीक है, उसको भी आप कर सकते हैं। Choice is yours, India is a independent country. Okay, चलिए एग्जाम्पल फोर बोल रहा है आपसे कि प्रूफ कीजिए कि ये जो आपका फंडा है P of permutation of n comma r is equal to n into P n minus one comma r minus one. अब ये समझना, ये जो मेरा एलएचएस है इसको मैं ज्यादा कुछ कर नहीं सकता, केवल फॉर्मूला लगा सकता हूं और तो कुछ खास मेरे पास करने को है नहीं। तो मेरा जो पूरा कॉन्सेंट्रेशन होना चाहिए वो किस तरफ होना चाहिए, आरएचएस पे। तो हम यहाँ पे पहले वाले केस का, पहले वाले क्वेश्चन का आरएचएस पहले डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ताकि हम अगर हो सकता है उसको सॉल्व करके एलएचएस तक पहुंच जाए तो हमें ज्यादा कुछ करना ना पड़े। चलिए, हमारा आरएचएस कह रहा है कि n इंटू पी यानी permutation of n minus one comma r minus one, ये क्लियर है जी सर। चलिए अब फॉर्मूला कौन सा यूज करोगे पहले वो लिख दो, तो आप बोलोगे using P n comma r is equal to n factorial upon नीचे आएगा n minus r factorial, we get क्या रिजल्ट मिलेगा हमें यहाँ पे, पहले उस पर बात कर लेते तो देखिए सर, हमारी गणित के हिसाब से अगर हम इसमें लगाएंगे तो एक तो n बाहर है वो बाहर ही रहेगा, multiplied by when we use the formula ऊपर आएगा n minus one factorial divided by नीचे अगर आप देखोगे तो फॉर्मूला कहता है n minus one that is n minus r, जो भी हमारे r की वैल्यू है उसका फैक्टोरियल। Is this clear? Ji sir. तो चलिए ऊपर अगर आप देखें तो देखो n minus one तक फैक्टोरियल का मतलब होता है वन से लेकर जहां तक फैक्टोरियल है वहां तक सारे नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन। उसमें अगर मैं n और मल्टीप्लाई कर दूं तो ये एक कम था, आपने n और मल्टीप्लाई कर दिया तो ऊपर कंप्लीट फैक्टोरियल आपको मिल गया n फैक्टोरियल, ठीक है। ये ऐसा है कि जैसे कोई पहले से एक्सपैंडेड है उसे हम थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट कर रहे हैं, ठीक है, कम कर रहे हैं। और नीचे अगर आप देखोगे तो फॉर्मूला के हिसाब से क्या होना चाहिए सर, दोनों का सब्ट्रैक्शन होगा तो n minus one minus r plus one factorial हो जाएगा हमारे पास। तो क्लियरली यहाँ पे आप क्या करोगे, माइनस वन और प्लस वन को कर दोगे कैंसिल, और आपके हिसाब से यहां बचेगा कितना सर, यहां मेरे पास बचेगा n फैक्टोरियल अपॉन नीचे केवल n माइनस आर फैक्टोरियल बच रहा है, which is also equal to permutation of जो फॉर्मूला के हिसाब से है n comma r which is your LHS। तो फॉर अ चेंज इस सवाल में हमने शुरू आरएचएस से किया पर सॉल्व करते करते हम एनएचएस पे आगे पे आ गए, एलएचएस पे आ गए without much of a concern, ठीक है। क्लियर है ये मामला जी सर। ज्यादा कुछ करने को था नहीं, केवल एक सिस्टमैटिक वे, सिस्टमैटिक पैटर्न में चलना था और आपका काम हो गया। अब देखो बी पार्ट क्या कह रहा है, वो कह रहा है सेकंड पार्ट में कि भैया प्रूफ करो कि एनपीआर जो है it is equal to what sir, it is equal to n minus one P R okay multiplied with नहीं प्लस बीच में से एक प्लस भी है plus R multiplied with what n minus one P और नीचे क्या आएगा आर माइनस वन। चलिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको सर? फिर से हमारे पास एल एच एस में ज्यादा कुछ करने को है नहीं, तो हमारा कॉन्सेंट्रेशन थोड़ा आर एच एस पे जाना चाहिए। तो आर एच एस में है हमारे पास, आर एच एस में हम क्या बोलेंगे कि भैया एन माइनस वन है, एक पी है, नीचे आर है, और ये जनाब किससे मल्टीप्लाई हो रहे हैं? जनाब मल्टीप्लाई हो रहे हैं r into n minus one है, पी है और आर माइनस वन है। क्या इसमें कोई दिक्कत अब तक? नहीं सर। अब सॉल्व कैसे करोगे इसको? तो सर फॉर्मूला यूज करेंगे। सबसे पहले हम वो लिख देते हैं कि using N P R which is equal to n factorial upon bracket के अंदर n minus r factorial comma we get क्या मिलेगा हमें भैया? तो आप बोलोगे यहां पे n minus r factorial is getting divided by कितना है यहां पे सर? नीचे अगर आप देखोगे तो ये हो जाएगा फॉर्मूला के हिसाब से n माइनस आर फैक्टोरियल, क्योंकि यहाँ पे केवल r था, राइट? यस सर। नहीं सर, n माइनस आर में तो n की वैल्यू तो n माइनस वन है, तो हम पूरा लिखेंगे ना। बिल्कुल ठीक है भैया आपने, आपका जो n है उसकी वैल्यू ही n माइनस वन, तो आप लिखोगे n minus one minus r factorial, ठीक है। और आप क्या बोलोगे यहाँ पे प्लस, इधर पे आपके पास क्या आ गया, इधर पे सर हमारे पास आ गया n माइनस वन फैक्टोरियल, ठीक है, साथ में एक r भी है तो आपने r से मल्टीप्लाई करना ही है, अपॉन नीचे आपके पास है n माइनस वन, तो आप अगर स्क्वायर ब्रैकेट का इस्तेमाल करें तो पहली है आपकी n माइनस वन, उसके बाद आपको मिलना चाहिए minus of r minus one और यहाँ पे हो जाएगा ब्रैकेट क्लोज होके फैक्टोरियल। ये क्या हुआ भैया? ये आपने यही किया फॉर्मूले का इस्तेमाल। देखो ये आपका पूरा n था माइनस ये पूरा r था, आपने दोनों माइनस कर दिए, ठीक है। अब आप क्या करोगे सर, ब्रैकेट को थोड़ा ओपन करते हैं, देखते हैं हम किस हद तक पहुंच सकते हैं। देखो एक चीज जो मुझे दिख रही है वो ये कि मैं n माइनस वन फैक्टोरियल दोनों में से कॉमन तो ले ही सकता हूं, ठीक है ना, तो मुझे कुछ ईज हो जाएगा सॉल्व करने का। तो जैसे ही मैंने ऊपर n minus one factorial common लिया, मेरे पास अंदर क्या बचा सर, एक बचा यहाँ पे तो वन, और नीचे आप देखोगे अगर तो आप लिखोगे उसको n minus r minus one factorial. थोड़ा सा रीअरेंज करके हम नंबर्स को लास्ट में लिख रहे हैं, ठीक है। इधर पे आप बोलोगे प्लस आर अपॉन यहाँ पे कितना है, तो सर यहाँ पे हम जब अरेंज करेंगे इसको तो हमें मिलेगा n minus one minus r plus one और उसका भी फैक्टोरियल। इज दिस क्लियर? ये ब्रैकेट किया मैंने क्लोज। देखने में जितना मुश्किल लग रहा है उतना है नहीं, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं बेसिकली सर माइनस वन को अंदर मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो minus into r is minus r, minus minus हो जाएगा प्लस।
कुछ चीजें कैंसिल होंगी, हाँ जी होंगी सर, यहाँ पे minus one plus one cancel होगा सबसे पहले। चलिए बचा क्या सर, ये एन माइनस वन फैक्टोरियल तो अब भी चलेगा, ठीक है भैया आप बोल रहे हो तो हम चला लेते हैं। और यहाँ पे अंदर आपके पास बच रहा है, यहाँ पे वन अपॉन नीचे आप लिखोगे यहाँ पे n minus r minus one factorial, ठीक है। इधर पे आपके पास बच रहा है प्लस आर, यहाँ पे आपके पास बचेगा n माइनस आर फैक्टोरियल। अब अगर आप चाहें तो इन दोनों फ्रैक्शंस का एलसीएम ले सकते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा चैलेंज यहाँ पे हम फेस करेंगे वो ये कि एलसीएम लेने के बाद, ठीक है, एलसीएम क्या होगा और उसको कैसे हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो यहाँ देखो आप ध्यान से, n माइनस आर मतलब n में से r कम कर दो, गुड नंबर, लेकिन ये कह रहा है n में से r भी कम करो और एक वन भी कम करो, तो मतलब ये छोटा नंबर है। तो अगर मुझे एलसीएम लेना तो शायद मैं यहाँ से n माइनस आर को अलग निकालूं और फिर शायद मुझे सेम चीज देखने को मिले, ठीक है, समझना। तो मैं शायद डायरेक्टली एलसीएम लूं भी ना, पहले मैं क्या करूंगा यहाँ पे सबसे पहले तो एक तो जो कॉमन चल रहा था उसी को चलाएंगे, तो हमने लिखा है यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर n माइनस आर फैक्टोरियल, ठीक है, sorry n minus one factorial में आर को लिख रहा हूँ यहाँ पे, आदत इतनी हो गई फॉर्मूले की कि हर जगह वही आ जाता है, ठीक है। और देखना अब मैं अंदर क्या कर रहा हूँ, ऊपर तो एज ये पहला वाला फ्रैक्शन तो एज इट इज कि n minus r minus one factorial, ठीक है, ये तो एज इट इज चलेगा। इधर वाला जो है उसमें भी ऊपर आर तो ऐसे ही रहेगा, नीचे मैं n माइनस आर कॉमन बाहर निकाल रहा हूं, मतलब बेसिकली फैक्टोरियल को एक्सपैंड कर रहा हूं। अब जब एक मैंने बाहर निकाल दिया तो अंदर एक से कम हो जाएगा, तो इसलिए लिखा मैंने n minus r minus one का फैक्टोरियल, क्योंकि अब दोनों के पास n minus r minus one factorial है तो उसको बाहर निकालने में कोई दिक्कत नहीं आएगी हमें। तो ऊपर हम लिखेंगे n माइनस वन फैक्टोरियल, नीचे हमने कॉमन लेना है जो दोनों के पास है, that is n minus r minus one factorial, अंदर आपके पास यहां बचेगा वन, नीचे भी वन, प्लस यहां बचेगा r upon n minus r, right. क्यों? क्योंकि सर आपने ही तो n minus r minus one factorial common लिया है, तो यहां से तो ये पूरा आ गया कॉमन, तो इसलिए पूरा बाहर कुछ नहीं बचा। यहां से n minus r minus one common आया तो केवल n माइनस आर बच गया। अब मेरा गणित कहता है कि गुरुजी यहाँ पे एलसीएम ले लीजिए, काम आसान हो जाएगा। चलिए आपने लिया एलसीएम, तो यहाँ पे आया n minus one factorial as it is, नीचे आपने लिखा n minus r minus one factorial as it is. अब एलसीएम लेना अगर मैं चाहूं तो मुझे मिलेगा n minus r plus r upon n minus r. कुछ चीजें यहाँ पे इजीली कैंसिल हो जाएंगी, जैसे कि आपको दिख रहा है माइनस आर प्लस आर, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव, तो कैंसिल करना is the best possible option. अब आपके पास क्या क्या बच रहा है, सर ऊपर बच रहा है n minus one factorial multiplied with n, नीचे बच रहा है n minus r minus one factorial multiplied with n minus r। अब यहाँ पे आपका लगना है वो बेसिक कॉन्सेप्ट जो आपने पिछले एक दो सेशंस में पढ़े हैं, ठीक है। N माइनस वन फैक्टोरियल है, एक कम है, आपने n से मल्टीप्लाई कर दिया तो अब वो एक बढ़ गया, तो बेसिकली ये ऊपर क्या हो जाएगा सर, ऊपर हो जाएगा n फैक्टोरियल, ठीक है। बिकॉज अगर आप n फैक्टोरियल को ओपन करोगे तो वो क्या होता है, वो होता है sir n into n minus one factorial. तो एक जो बाहर निकला था वो वापस अंदर आ गया, तो आपका यहाँ पे सिस्टम सेट हो गया। नीचे भी माइनस वन था, आप n माइनस आर ले आए तो माइनस वन को ये भरपाई कर देगा, तो नीचे आपको मिलेगा n minus r factorial which is also equal to n p r, जो कि आपका क्या है, जो कि आपका एल एच एस है। तो दोनों ही सवालों में हमने आर एच एस को देखा और उसके साथ हमने सारे कैलकुलेशंस किए और सॉल्व करके अपना आंसर बताया एल एच एस के बराबर। इज दिस क्लियर? क्या हम प्रूफ कर पाए? हाँ जी सर। सर क्या हम एल एच एस को लेके नहीं प्रूफ कर सकते थे? वहां भी कर सकते हैं, लेकिन ये सारे टर्म्स को लाने में बहुत दिक्कत होती। Maybe this is much easier, क्योंकि आपको सिर्फ एक दो जगह फॉर्मूला लगा के किसको कहाँ कॉमन लेना है, फैक्टोरियल का कौन सा कॉन्सेप्ट यूज करना है, वही करना था, जो कि आपने भली भांति कर लिया। चलिए स्क्रीन को यहाँ पे हम क्लियर करते हैं। इजीली हमारा फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव अब आपसे क्या कह रहा है कि जरा एग्जाम उस पे आ जाओ, किस पे, अच्छे क्वेश्चन पे जहां पे आपको वर्ड प्रॉब्लम्स करने। सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है a customer forgets a four digit code for an automatic teller machine in a bank. However he remembers that the code contains three, four, seven and nine. इन चार नंबर से आपका कोड बना हुआ है। Find the largest possible number of trials necessary to obtain the correct code. कितने कोड आपको लगाने पड़ेंगे जिससे कि आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाए। फटाफट बस दो मिनट में अपन इसको सॉल्व करते हैं, फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर रुख करेंगे। देखो सवाल क्या बोल रहा है, कितने आपके पास, तो आपके पास नंबर ऑफ डिजिट्स कितने हैं, नंबर ऑफ डिजिट्स अवेलेबल जिससे आपको कोड बनाना है। क्या बोलोगे कितने हैं भैया? सर हमारे हिसाब से तो चार हैं, तो आप बोलोगे चार। इन चार में से बनाना है, ये अपने पास अवेलेबल है, तो इनको हम क्या कहेंगे, इनको हम कहेंगे एन, ठीक है। अब number of digits required to make the code, मतलब आपको अरेंज कितने को करना है, तो सर अगर हमें चार डिजिट का कोड बनाना है, रिक्वायर्ड इन अरेंजमेंट कितने चाहिए भैया, तो सर वो भी हमें चार ही चाहिए होंगे, क्योंकि एटीएम जो पिन होता है वो चार ही लेटर्स अक्षर का होता है, चार नंबर्स का, तो ये हो जाएगा आपका आर, ठीक है। अब आपको क्या बोल रहा है, पॉसिबल नंबर ऑफ ट्रायल्स, तो आप लिखोगे यहाँ पे therefore largest possible number of trials would be how much? तो सर फोर पी फोर। ये क्यों होगा भैया? क्योंकि सर आपको चारों वर्ड्स, चारों नंबर्स का यूज करके एक चार डिजिट का कोड बनाना है, तो अवेलेबल भी चार थे, अरेंजमेंट में रिक्वायर्ड भी चार हैं, तो फॉर्मूला के हिसाब से एन पी फोर हो जाएगा, फोर पी फोर हो जाएगा। फॉर्मूला कौन सा यूज करेंगे? तो sir using N P R is equal to n factorial upon n minus r factorial, we get, क्या मिलेगा हमें? बस एक मिनट में अपना आंसर आ रहा है भैया। तो सर ऊपर आएगा आपका फोर फैक्टोरियल, नीचे आएगा फोर माइनस फोर फैक्टोरियल, ठीक है। अब यहां पे देख फोर फैक्टोरियल होता है ट्वेंटी फोर और नीचे zero, four minus four is zero factorial. Now zero factorial is one, ये आप सबको हमने बताया है, तो यहां पे आ जाएगा वन, तो आपका आंसर कुल मिला के होना चाहिए चौबीस। यानी इन चार नंबर से जब मैं कोड्स बनाने की शुरुआत करूंगा तो मुझे ट्वेंटी फोर ऐसे कोड्स मिलेंगे जिनको हम रख सकते हैं। तो हमें कितने ट्रायल्स करने पड़ेंगे? ट्वेंटी फोर ट्रायल करने पड़ेंगे, तब जाके हमें करेक्ट कोड मिलेगा, ठीक है। अब इसमें ये नहीं कोई बोल रहा है कि भैया हो सकता है पहली बार में डालने पे आ जाए, वो बात अलग है, पर अगर मैं पेन डाउन करूंगा, अगर मैं नोट डाउन करूंगा कि कौन कौन सा कोड बन सकता है, तो मुझे चौबीस ऑप्शंस मिलेंगे, ठीक है ना। क्लियर है ये? चलिए स्क्रीन यहाँ पे क्लियर हो जाती है। सवाल नंबर फाइव अपना समाप्त। Question number six, how many four digit numbers can be formed by using the digits one to nine if repetition of digits is not allowed? ठीक है, अब यहां पे देखिए हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, हम सबसे पहले लिखेंगे यहां पे भैया number of digits, number of digits available. हमें वो डिजिट्स कौन से हैं इससे फर्क नहीं पड़ता, कितने हैं इससे फर्क पड़ता है, ठीक है। तो नंबर ऑफ डिजिट्स अवेलेबल में हम कितने लिखेंगे, one two three four five six seven eight nine, नौ, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब उसके बाद फिर आप बोलोगे कि number of digits required to form a, क्या करना है यहाँ पे, फोर डिजिट नंबर, तो number of digits required, digits required to form four digit number कितने चाहिए होंगे भैया? सर ये तो बहुत ऑब्वियस सी बात है, यहां पे आप कहोगे इक्वल टू फोर। इतने हमारे पास हैं तो इन्हें हम क्या कहेंगे सर, इन्हें हम कहेंगे एन, और ये हमें रिक्वायर्ड है तो इन्हें हम बोलेंगे आर, ठीक है। अब यहां पे दिया है कि भैया रिपीटेशन इज नॉट अलाउड, तो हम यहां पे क्या कर सकते हैं सर, जब रिपीटेशन नॉट अलाउड होता है तो हम फॉर्मूला यूज करते हैं एनपीआर वाला, using N P R is equal to N factorial upon नीचे आ जाएगा N minus R factorial. We get क्या मिलेगा हमें भैया? तो सर हमें यहाँ पे मिलेगा सीधे सीधे हमारा answer that is nine P R nine P four is equal to nine factorial upon nine minus five factorial, right, sorry nine minus four factorial. तो यहाँ पर आप लिखोगे नाइन माइनस फोर फैक्टोरियल, तो ये कितना हो जाएगा सर, ऊपर आएगा नाइन फैक्टोरियल, नीचे आएगा फाइव फैक्टोरियल। अगर आप इसको सॉल्व करने जाएंगे आपको nine eight seven and six को बाहर करना पड़ेगा और फाइव फैक्टोरियल को ऐसे ही छोड़ना पड़ेगा क्योंकि वो डिनोमिनेटर की वैल्यू से कैंसिल होने का प्रबल दावेदार है, ठीक है ना। तो जैसे ही आपने देखा भैया फाइव फैक्टोरियल फाइव फैक्टोरियल से कैंसिल, बाकी सबको आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा सा मेहनत का कार्य है पर इतना तो करना ही पड़ेगा भैया। एट नाइन जा हो जाएगा, देखो अगर आप सेवेंटी टू एंड सेवन सिक्स जा हो जाएगा फोर्टी टू, राइट। बस अब इनको मल्टीप्लाई करके हम अपना आंसर लिख देंगे, ठीक है। एट नाइन जा कितना सर, एट नाइन जा हो जाएगा सेवेंटी टू एंड सिक्स सेवन जा हो जाएगा फोर्टी टू। अब आप मल्टीप्लाई करोगे सेवेंटी टू और फोर्टी टू के और आपको आंसर मिल जाएगा। चलिए टू टू जा फोर है ना, सेवन टू जा फोर्टीन, यहाँ पे फोर टू जा एट, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, हो जाएगा चार आठ चार बारह, आठ और एक नौ दस, दो और एक तीन, तो आपका आंसर आएगा थ्री जीरो टू फोर। मल्टीप्लीकेशन ध्यान रखना कहीं गड़बड़ ना हो जाए भैया, तो आप लिखोगे three zero two four as your answer. एक बार फिर से चेक करके देख लो कहीं मल्टीप्लीकेशन में कुछ गड़बड़ तो नहीं है। सर सात दूनी फोर टू सा एट, सेवन फोर सा ट्वेंटी एट, टू एटी एट, और ये हो जाएगा, अगर मैं वैसे चेक करूं तो ये हो जाएगा टू एट एट जीरो। ये मैंने क्या किया, ये मैंने सेवेंटी टू को फोर्टी से मल्टीप्लाई किया पहले, ठीक है, फिर मैंने किया सेवेंटी टू एक बार ऐड और सेवेंटी टू दो बार ऐड, क्योंकि फोर्टी टू है तो दो और दो चार, सात सात चौदह, चौदह इक्कीस बाईस, आठ और दो दस, हाँ बिल्कुल ठीक है। चलिए कॉन्फिडेंस आ गया, थ्री जीरो टू फोर हमारा आंसर सही है। चलो स्क्रीन क्लियर सर, लेकिन आपको क्या जरूरत है आंसर चेक करने की, क्यों नहीं करना है भैया? तो मैं गलत आंसर बताऊंगा तो तुम छोड़ दोगे क्या? ले दो कंप्लेंट भर भरा के, अरे कि सर आपने ये नहीं लिखा, वो गलत किया। चलो एक मिनट रुको, थोड़ा सा अपन यहाँ पे क्लीनिंग कर लें, बिकॉज जरूरी है, सफाई बहुत जरूरी है भैया जीवन में, चाहे वो ब्लैक बोर्ड हो चाहे अपनी सोसाइटी हो, तो उसको क्लीन रखें। हम क्यों क्लीन करते हैं? क्योंकि हमें सही से दिखाई दे चीजें और आपको भी अच्छे से दिखाई दे। चलो एग्जाम्पल नंबर सेवन सॉल्व करना हमें, राइट। सिक्स हमने अभी किया था जी, how many four digit number वाला। एग्जाम्पल सेवन कह रहा है दस स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया है किस चीज में, पहले तो वो पता लगा लो। तो टेन स्टूडेंट्स है, मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कितने स्टूडेंट्स हैं participate in a debate. In how many ways the first three prizes can be won. अब यहां पे देखो शुरू कैसे होगा मामला, तो sir number of students Number of students participating, ठीक है। अब देखो जो स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो एलिजिबल तो है अवार्ड जीतने का, है ना। अब वो डिलीवर कैसा करता है वो तो बाद की बात है। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पार्टिसिपेटिंग हो जाएगा हमारा टेन, ठीक है। अब इनमें से कितनों को अवार्ड मिलेगा, तो तीन को मिलेगा। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिनको अवार्ड मिल सकता है या जो प्राइज जीत सकते हैं, number of students who would who would win the prize कितने होंगे भैया? सर तीन लोग होंगे, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। तो यहां पे हम लिखेंगे इक्वल टू थ्री। अब देखो एलिजिबल कितने हैं, मतलब चुनना कितने के बीच में से है, दस के बीच में से, तो ये हमारा एन हो जाएगा। कितनों को चुना जाना है, कितनों को अरेंज करना है, आर, तो यहां पे हम लिख देंगे आर, ठीक है, क्योंकि तीन को अरेंज करना है ना, जो भी तीन सिलेक्ट होंगे उनको अरेंज करना है, तो कौन से तीन होंगे वो हम अभी बता नहीं सकते, तो इसलिए हमारे वो दस के दस प्रबल दावेदार है। फॉर्मूला कौन सा यूज होगा, तो हम लिखेंगे भैया यूजिंग एन पी आर, जिसको बहुत बार लोग ऐसे भी लिखते हैं, अगर आप कभी फॉर अ चेंज सारे वेज में याद करना चाहें तो आप खुद भी ऐसे लिख सकते हैं, N comma R is equal to N factorial upon N minus R factorial. We get, जो मैंने पिछले क्वेश्चन में लिखा था जिस तरीके से फॉर्मूला वो भी ठीक है, आप इस तरीके से लिखना चाहें तो भी ठीक है। तो यहां पे आप लिखेंगे P क्या है, permutation ऑफ टेन और उसमें से तीन सेलेक्ट होने हैं या फिर तीन अरेंज होने बेसिकली, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा टेन फैक्टोरियल अपॉन यहां पे हो जाएगा ten minus three factorial, right. अब टेन फैक्टोरियल फिलहाल तो मैं क्या करूंगा, एज इट इज छोड़ दूंगा, नीचे टेन माइनस थ्री यानी हो जाएगा सेवन फैक्टोरियल। टेन फैक्टोरियल को मैं ओपन अप करूंगा तो मैं लिखूंगा दस नौ आठ और मैं सेवन फैक्टोरियल पे इसको रोक दूंगा। रीजन बीइंग नीचे मेरे पास ऑलरेडी सेवन फैक्टोरियल है, तो जब कुछ कैंसिलेशन का चांस मिल रहा है तो मैं जबरदस्ती बोझा क्यों ढोऊंगा। तो मैंने सेवन फैक्टोरियल सेवन फैक्टोरियल कैंसिल किया, एट नाइन जा हो जाएगा सेवेंटी टू इंटू टेन करोगे सेवन ट्वेंटी, ठीक है। ये हो गया permutation के कॉन्सेप्ट से। अपन ने जो पिछले सेशन में किया था जहां पे हमने बात की थी प्रिंसिपल्स ऑफ काउंटिंग के, हम उससे भी सवाल का जवाब दे सकते हैं। देखो कैसे, तीन प्राइज जीतने हैं तो एक दो तीन, ठीक है। पहला प्राइज कितने लोग जीत सकते हैं, कोई दस में से कोई भी जीत सकता है, तो दस के दस। सेकंड वाले में नौ हो जाएंगे क्योंकि एक जीत चुका है तो उसको सेकंड तो वापस दोगे नहीं, और यहां पे ऐसे ही आ जाएगा आठ।
अब जब प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो फर्स्ट वाले को भी मिलेगा एंड सेकंड वाले को भी मिलेगा एंड थर्ड वाले को भी मिलेगा। Ten into nine into eight, answer आएगा same seven twenty. Is this clear? तो देखो दोनों ही कॉन्सेप्ट जो है permutation वाला एंड दिस फॉर्मूला वाला टॉक द सेम थिंग, मतलब उनका जो मूल सिद्धांत है वो सेम ही है। बस आपको यहाँ पे सॉल्व करने के ईज के लिए या फिर जल्दी से आंसर बताने के लिए यहाँ पूरा कॉन्सेप्ट सिखाया जाता है, क्योंकि बहुत जगह पे वैसे आपको सॉल्यूशन निकाल पाने में दिक्कत होगी। चलिए example number eight, in how many ways can three sports prizes be given to twenty boys when a boy may receive any number of prizes. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ये कह रहे हैं कि भैया एक बॉय को कितने भी प्राइज मिल सकते हैं। मतलब ये जो तीन स्पोर्ट्स प्राइज है ये फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं है, ये तीन अलग अलग स्पोर्ट्स प्राइज है। फॉर एग्जांपल उन्होंने रख के रखा होगा कि बेस्ट, जैसे होता है ना अपने क्रिकेट मैच में क्या होता है, जैसे मान लो आपने बोला कि बेस्ट बैट्समैन कौन है, बेस्ट फील्डर कौन है और बेस्ट कैचिंग किसने की है या बेस्ट बॉलिंग किसने की है। हो सकता है कभी ऐसा हो जाए एग्जाम्पल के तौर पे क्रिकेट मैच में कि ऑलराउंडर ने सबसे बढ़िया बैटिंग की, फिर वो बॉलिंग करने आया तो उसने बॉलिंग में भी कमाल कर दिया और मैच में बढ़िया छक्के भी मार दिए, बहुत अच्छा सा, ठीक है। या फिर आप देखोगे बहुत बार अगर आपने आईपीएल वगैरह देखा हो तो उसमें कॉन्सेप्ट होता है कि आप कह सकते हो कि मतलब सबसे ज़्यादा लंबा छक्का किसने मारा है, फिर एक होता है सबसे ज़्यादा छक्के किसने मारे, फिर एक होता है कि सबसे अच्छा कैच किसने पकड़ा। तो ये तीनों अवार्ड एक इंसान को भी मिल सकते हैं ना, तो ठीक वैसा ही यहाँ पे होगा। अब यहाँ पे आप नंबर ऑफ वेज कैसे बताओगे, तो देखो इसका फंडा बहुत सिंपल होगा। नंबर ऑफ वेज, इसमें शायद हम फॉर्मूले का उपयोग न करें, ठीक है। इसमें रादर हम क्या बोलेंगे, इसमें हम रादर बोलेंगे number of ways would be equal to N की पावर आर, ठीक है। ये फॉर्मूला यूज होगा जिसमें हम एन बोलेंगे वो 20 लोग, ठीक है, और उसकी पावर हो जाएगी थ्री, ठीक है। तो आपका जवाब क्या आना चाहिए, आपका जवाब आना चाहिए टू की टू क्यूब इज एट और यहाँ पे तीन जीरो आप कह सकते हो कि एट थाउजेंड आपका आंसर होना चाहिए। ये समझना, एक अगर मैं आपको इसको नॉर्मल अपने कैलकुलेशन के सिद्धांत से समझाऊं तो देखो यहाँ पे ये है एक प्राइस, ये है दूसरा प्राइस, ये है तीसरा प्राइस। अब जो एक प्राइस है, जो फर्स्ट प्राइस है, फर्स्ट नहीं कहूंगा मैं, अब जो एक प्राइस है वो इन बीस में से किसी को भी मिल सकता है। हाँ जी सर, तो यहाँ पे आ गया ट्वेंटी। जो दूसरा वाला प्राइस है वो भी किसी को भी मिल सकता है। हाँ जी सर, तो हर एक का चांस है, तो आपने लिखा ट्वेंटी। जो तीसरा वाला प्राइस है वो भी तीनों में से किसी को भी मिल सकता है, तो आपने लिखा ट्वेंटी। अब जब प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो पह, ये जो ये जो पहला प्राइस है ये भी दिया जाएगा, दूसरा प्राइस है वो भी दिया जाएगा और तीसरा प्राइस है वो भी दिया जाएगा। तो दिस वुड बी ट्वेंटी की पावर थ्री। ये हो गया अपने काउंटिंग वाले कॉन्सेप्ट से, ये हो गया अपने permutation वाले कॉन्सेप्ट से, जहां पे हमने यहाँ पे किया है, मतलब हमारा जो मेन कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगा वो ये कि इधर पे हम लिख सकते हैं रिपीटेशन अलाउड, ठीक है, मतलब जिसको एक बार प्राइज मिल चुका है वो दोबारा भी जीत सकता है, ऐसा कोई इसमें रोकथाम नहीं है। क्लियर है ये मामला? जी सर। सर अगर ऐसा बोलते कि any number of prize receive नहीं कर सकता, जिसको एक बार प्राइज मिल गया उसको दोबारा नहीं मिलेगा, तो हम फिर एनपीआर का फॉर्मूला यूज करते। ये क्लियर हुआ दोनों में फर्क क्या था? जी, जब आपको सवाल में दिया हो क्या जानकारी उसके हिसाब से आप सॉल्व करते हो, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर नाइन देखो, find the total number of ways in which n distinct balls can be put in two different boxes so that no box remains empty. ठीक है, अब यहां पे देखो इन्होंने कहा कि कोई भी बॉक्स एम्प्टी नहीं रहना चाहिए, ठीक है, बस एक कंडीशन है। अब आप ये भी कर सकते हो कि सारी की सारी बॉल्स में से एक छोड़ के सब एक में डाल दो, बाकी एक अलग में डाल दो, ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है। चलो यहां देखो अब मैं आपको क्या बोल रहा हूं। अब यहां पे आपका जो बॉल्स है एन डिस्टिंक्ट बॉल्स हैं, तो आपके यहाँ पे आ जाएंगे total number of ways, total number of ways would be कितना, वुड बी इक्वल टू, ध्यान से देखना, देखो एन बॉक्स और अपने पास दो बॉक्सेस हैं, ठीक है। अब यहां देखना आप इसको सॉल्व कैसे करोगे। बॉल वन के पास चॉइस है कि वो बॉक्स वन में जाए कि बॉक्स टू में जाए, ठीक है। तो बॉल वन की चॉइस हो गई दो, ऐसे ही बॉल टू के पास चॉइस है कि वो बॉक्स वन में जाए या फिर बॉक्स टू में जाए। अब यहाँ पे बॉल वन भी जाएगा और बॉल टू भी जाएगा, तो ऑल यानी यहाँ पे हम हिंदी वाला और बोल रहे हैं, अंग्रेजी वाला एंड बोलेंगे। तो ये बॉल टू की चॉइस, ये बॉल थ्री की चॉइस, ये बॉल फोर की चॉइस एंड सो ऑन मामला चलता रहेगा। तो अगर मैं यहाँ पे निकालना चाहूंगा कि कितने पॉसिबल अरेंजमेंट्स है, तो मैं बोलूंगा टू पावर एन। क्या इतना करेक्ट है? जी सर, ये आपको समझ में आया? हाँ जी सर। कैसे हुआ ये? सर एन बॉल्स थी, हर एक बॉल के पास चॉइस है कि वो बॉक्स वन में जाए कि बॉक्स टू में जाए, राइट। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे आप बॉल्स के हिसाब से चॉइस को सोचोगे, बॉक्स के हिसाब से नहीं। क्यों भैया? क्योंकि बॉक्स के पास क्या चॉइस है, उसको तो बॉल रखनी है, अब वो कोई सी भी आए, कितनी भी आए, कैसे भी आए। लेकिन इसमें दो केस वो भी शामिल हो गए, क्योंकि हमने सारे पॉसिबल केस ले लिए, सबका रिपीटेशन अलाउड है, सारे कंडीशंस हमने यहाँ पे खोल दिए हैं, तो वो दो केस भी आ गए जिसमें एक मामला ये होगा कि भैया बॉक्स वन जो है आपका, बॉक्स वन को आपने पूरा एम्प्टी छोड़ दिया और बॉक्स टू को आपने फिल कर दिया, ठीक है, एकदम फुल, बॉक्स वन एम्प्टी है। एक केस वो भी शामिल हो जाएगा इसमें कि अगर चॉइसेस होती रही तो बॉक्स वन पूरा फुल है और बॉक्स टू एम्प्टी जा रहा है। तो इन दोनों केसेस को मुझे जस्टिफाई करने के लिए यहाँ पे माइनस टू करना पड़ेगा। Is this clear? तो देखो ये थोड़े अपने टिपिकल नेचर के क्वेश्चन आ गए। इसके पहले जो अपन खेल रहे थे वो मान लो ट्रायल बॉल्स थी, ये थोड़ा रियल टाइप का क्वेश्चन आया जिसमें हमने बॉल्स की वो भी निकाले, नंबर ऑफ वेज भी निकाले और माइनस बी टू माइनस बी किया, या फिर कुछ एक कंडीशन भी देखी जो कि यहाँ पे दी गई थी कि कोई भी बॉक्स एम्प्टी नहीं रहना चाहिए। क्लियर हो गया ये। अब ऐसे ही क्वेश्चन आने हैं, ऐसा मेरी उम्मीद है। चलो एग्जाम्पल नंबर 10 बोल रहा है हमसे, to attend a joint summit two countries send 5 delegates each to to a negotiating table. किसी समिट में दो देशों ने अपने पांच पांच सदस्यों को भेजा या फिर अपने डेलीगेट्स को भेजा। A rectangular table is used with 5 chairs on each side, ठीक है, पांच उधर पांच उधर। If each country is assigned a long side of the table, मतलब सारे एक कंट्री के लोग एक ही तरफ बैठेंगे, how many seating arrangements are possible. अब देखो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक एक करके इवेंट को देखेंगे। सबसे पहला मैं क्या कह रहा हूं कि कंट्री 1 के लोगों को बैठा दो, ठीक है। तो यहां पे आप बोलेंगे पॉसिबल वेज या possible seating arrangement, seating arrangement for whom, arrangement for delegates of country 1, for delegates of C1, country 1 क्या हो जाएगा? देखो पांच लोग हैं, जी सर, आपको पांचों को अरेंज करना है, यस सर, तो आप बोलोगे five P five which is also equal to 5 factorial. Is this clear? Ji sir. अब इसके बाद आप बोलोगे सेकंड पॉसिबल केस जहां पे आप कंट्री 2 के लोगों का सिटिंग अरेंजमेंट करोगे, तो पॉसिबल सीटिंग अरेंजमेंट, अब मैं पूरा नहीं लिख रहा हूं, अरेंजमेंट को मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं कॉमा लगा के, ऐसा कि इन सेंस यही वर्ड नीचे आना है, ठीक है। फॉर डेलीगेट्स ऑफ किसका, ये हो जाएगा C two, right. Country 2 के लिए क्या मामला बनेगा सर, वहां पे भी पांच ही डेलीगेट्स आए हैं और पांचों के पांचों बैठेंगे, तो हमारे पास कितने हैं, टोटल भी पांच हैं और रिक्वायर्ड भी पांच है, तो यहां पे भी फाइव पी फाइव हो जाएगा, फाइव फैक्टोरियल। अब जब फाइनल सिटिंग अरेंजमेंट होगा तो यहां पे आप लिखोगे हाउ मेनी सिटिंग अरेंजमेंट, तो आप यहां पे लिखोगे टोटल अरेंजमेंट्स वुड बी, आपको पहली कंट्री को भी बैठाना है तो आप लिखोगे फाइव फैक्टोरियल, एंड आपको सेकंड कंट्री को भी बैठाना है तो आप लिखोगे फाइव फैक्टोरियल, ठीक है। तो आपने दोनों को कर दिया। क्या यहां पे मामला खत्म होना चाहिए sir? Probably yes, actually no. क्यों? क्योंकि देखो ये तो एक हुआ जब मैंने फिक्स कर दिया कि कंट्री 1 के लोग इस तरफ बैठेंगे टेबल के, कंट्री 2 के लोग इस तरफ बैठेंगे, लेकिन इसका डबल हो जाएगा, इंटू 2 हो जाएगा, क्योंकि हम साइड्स ऑफ द टेबल भी तो चेंज कर सकते हैं। सर मतलब, मतलब देखो ये मान लो आपका टेबल है, ठीक है, अभी के लिए मैंने कंट्री वन के लोगों को यहाँ बैठाया, कंट्री टू के लोगों को यहाँ बैठाया, ठीक है। और फिर ये अपना फाइव फैक्टोरियल दोनों तरफ आया, मतलब उधर पे जो कंट्री वन के पांच लोग बैठ रहे हैं वो फाइव फैक्टोरियल वेज में अरेंज हो सकते हैं, इधर पे जो बैठ रहे हैं कंट्री टू के पांच लोग वो भी फाइव फैक्टोरियल वेज में अरेंज हो सकते हैं। लेकिन भैया मोरे, या तो ये होगा या फिर ये हो सकता है ना कि कंट्री टू के लोग उस तरफ बैठेंगे और कंट्री वन के लोग इस तरफ बैठेंगे। अब क्योंकि दो केस बन रहे हैं तो जो इधर हमने नंबर ऑफ वेज निकाले वो इधर भी आने चाहिए। अब आप या तो दोनों को प्लस करके लिख दो या इंटू टू करके लिख दो, बात बराबर ही है, है ना। तो यहाँ पे आपका जवाब क्या आना चाहिए सर, फाइव फैक्टोरियल होगा 120 इंटू 120 इंटू टू, क्योंकि दो बार हो सकता है। देखो एक ये वाला केस, एक वो वाला केस, ठीक है। So this would be how much sir, 12 का स्क्वायर होता है 144, साथ में आ जाएंगे दो जीरोस और एक हो जाएगा इंटू टू। अब आप इंटू टू कर दोगे इसको तो ये हो जाएगा 28,800 तरीकों से आप डेलीगेट्स का सिटिंग प्लान बना सकते हैं। क्या ये क्लियर है? इंटू टू क्यों हुआ, क्या वो क्लियर है? एक ये वाला केस जिसमें आपका अरेंजमेंट आया five factorial into five factorial, ठीक है। एक ये वाला केस जिसमें अरेंजमेंट रहेगा five factorial into five factorial. अब या तो मैं दोनों के आंसर्स को ऐड कर दूं या एक ही बार लिख के इंटू टू कर दूं, बात बराबर ही है, इतना गणित हमने सीखा ही है, है ना। तो क्लियर हो गया मामला जी सर, यहाँ पे बड़ी आसानी से क्लियर हो गया। चलिए स्क्रीन को यहाँ पे हम क्लियर करते हैं। Let's move to next example, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। There are five true false questions, ठीक है। चलिए कितने ट्रू फॉल्स क्वेश्चन है? पांच। If no two students have answered the same sequence of answers and no student has given all correct answers, ठीक है, how many students are there in the class for this to happen, ठीक है। अब यहां देखो पॉसिबल वेज या पॉसिबल अरेंजमेंट आपका क्या हो जाएगा, तो यहां देखना ध्यान से, तो हम ये लिखेंगे यहाँ पे अरेंजमेंट यहाँ पे हमारा हो जाएगा कि सर देखिए पहला क्वेश्चन पांच ट्रू और फॉल्स है, दो आंसर पॉसिबल, या तो ट्रू या तो फॉल्स, तो आप लिखोगे यहाँ पे टू। दूसरा क्वेश्चन दो आंसर पॉसिबल, तीसरा क्वेश्चन उसके भी दो आंसर पॉसिबल, चौथा क्वेश्चन उसके भी दो और पांचवा क्वेश्चन उसके भी दो। सब कुछ मल्टीप्लीकेशन में क्यों है? क्योंकि सर यहाँ पे पहले क्वेश्चन का भी टेस्ट आंसर देना है एंड सेकंड क्वेश्चन का एंड थर्ड का एंड फोर्थ का एंड फिफ्थ का। तो जब एंड आ जाता है तो हम मल्टीप्लाई करते हैं। टू को पांच बार मल्टीप्लाई करने से अच्छा मैं एक आलसी गणितज्ञ होने के नाते यहाँ पे क्या लिखूंगा, टू पावर फाइव।
ये वो सारे पॉसिबल वेज हैं जिनमें आंसर दिया जा सकता है, ठीक है। अब इन सारे पॉसिबल वेज में से सही कौन सा होगा? कोई एक ही होगा। अब वो जो भी हो कि पहला ट्रू, दूसरा फॉल्स, तीसरा फॉल्स, चौथा फॉल्स, पांचवा ट्रू, जो भी सिस्टम होगा वो कोई एक ही तरीका होगा। इन्होंने कहा है किसी ने भी सही आंसर नहीं दिया है, तो वो जो एक सही आंसर है वो किसी ने भी नहीं दिया है, तो मेरा माइनस करना उसको बनता है। जब किसी ने दिया ही नहीं है तो हम क्यों जोड़ रहे हैं, है ना। तो यहां पे आप कह रहे हैं टू पावर फाइव यानी thirty two minus one that is thirty one, ठीक है। अब अच्छा सुनो, कुछ लोग क्या कंफ्यूज होते हैं कि सर टू पावर फाइव आएगा या फाइव पावर टू आएगा। देखो वो आपको यही सवाल में देखना पड़ता है किसके पास चॉइस है, ठीक है। वो जो दो, हर एक सवाल है उसके पास दो चॉइस है ना, कि वो ट्रू में जाए या फॉल्स में जाए, तो उसके हिसाब से आप डिसाइड करते हो। और ये जो आपका क्या लेवल ऑफ थिंकिंग है ये खाली प्रैक्टिस से ही आता है, ठीक है। सिर्फ नंबर देख के पांच या दो नहीं करना है आपको, ठीक है। आपको यहाँ पे सोचना है कि किसके पास चॉइस बन रही है, तो चॉइस सवालों के पास है, ठीक है। हर एक क्वेश्चन के पास एक इंडिविजुअल चॉइस है कि वो ट्रू हो जाए या फॉल्स हो जाए, या हर एक सवाल को जवाब करने के दो तरीके, या तो ट्रू या तो फॉल्स। तो जिसके पास चॉइस होगी उसके हिसाब से आप अरेंजमेंट निकालोगे, ठीक है। माइनस वन हमने क्यों किया? क्योंकि जब हम पॉसिबल अरेंजमेंट निकाल रहे होंगे तो उसमें एक अरेंजमेंट वो भी आया होगा जो कि हमारा परफेक्टली सही आंसर होगा, यानी सारे क्वेश्चंस का सही जवाब। सवाल में कहा गया है कि नहीं भैया कोई स्टूडेंट ने सारे सही जवाब नहीं दिए, तो आपको वो एक माइनस करना पड़ेगा। लेकिन हाँ, जब टीचर ने देखा तो बेसिकली हुआ क्या था कि सबने अलग अलग तरीके से आंसर दिया है, मतलब सबका जो ट्रू फॉल्स वाला पैटर्न है वो अलग है, और यहाँ पे सारे पैटर्न कवर हो गए except the perfect correct one, तो वो हमने माइनस कर दिया और हमारा आंसर आ गया थर्टी वन। स्क्रीन क्लियर? जी सर। यहाँ पे देखो इन सारे सवालों में जितना आप खुद को एज अ ओपन रखोगे इन टर्म्स ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि सवाल आपसे क्या सिचुएशन मांग रहा है, उतनी इजीली आपके जवाब निकल के आएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपकी बार देखो क्या कह रहा है कि a question paper contains ten true और फॉल्स क्वेश्चन। अब की बार दस ट्रू और फॉल्स सवाल है। In how many ways can a student attempt one or more question. अब ये जनाब कह रहे हैं कि व्यक्ति एक या उससे ज्यादा सवाल कितने तरीके से अटेंड कर सकता है, ये आपको यहां पे बताना है। थोड़ा सा मेहनत वाला कार्य है, ठीक है। देखो अब यहां पे आपने क्या बोला, एक या एक से ज्यादा, ठीक है। अब ये समझना कि हर एक सवाल के पास चॉइस कितनी है, दो, ठीक है, या तो ट्रू या तो फॉल्स। तो अब यहां पे आप कह रहे हैं भैया पॉसिबल जो आपके ऑप्शंस होने चाहिए या पॉसिबल आपका जो वेज होने चाहिए वो आप कैसे निकालोगे सर? देखो अब यहाँ पे ये मामला अलग कैसे हो जाएगा, ये मामला अलग इसलिए हो जाएगा बाकी सवालों से क्योंकि यहाँ पे उन्होंने कहा है कि अटेम्प्ट ही नहीं किया है, ठीक है। तो उस केस में आपके पास किसी सवाल के जवाब करने के तीन पॉसिबल चॉइस। सर क्या मतलब नींद में हो गए? देखो चॉइस नंबर वन कि आपने उसका जवाब लिखा ही नहीं, तो नो अटेम्प्ट या नो आंसर, मतलब आपने ब्लैंक छोड़ दिया।
नो आंसर या फिर ब्लैंक, ठीक है। चॉइस नंबर टू आपने उसको ट्रू लिख दिया, या चॉइस नंबर थ्री आपने उसको लिख दिया फॉल्स। ये समझ में आया? पिछले वाले मामले से और इस मामले में क्या फर्क है? पिछले वाले मामले में आपको सवाल का जवाब न देने की चॉइस नहीं दी गई थी। इस सवाल में लिखा है कि आप अटेम्प्ट करें या न करें, वो आपके पास चॉइस है। तो जब हम इस केस में हमारे नंबर ऑफ पॉसिबल वेज निकालेंगे, तो जैसे पिछली बार ट्रू और फॉल्स के केस में टू पावर टेन, टू पावर फाइव था, इस बार हो जाएगा थ्री पावर टेन, क्योंकि हर सवाल को अटेम्प्ट करने के मेरे पास तीन ऑप्शन है। या तो मैं अटेम्प्ट ही ना करूं, ब्लैंक छोड़ दूं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, या तो मैं उसको ट्रू लिख दूं या फिर उसको फॉल्स लिख दूं। लेकिन इस अटेम्प्ट वाले मामले में एक मामला वो भी हो जाएगा जिसमें मैंने सारे दस के दस सवाल को अटेम्प्ट नहीं किया, इसीलिए यहां पे मुझे क्या करना पड़ेगा, एक माइनस वन करना पड़ेगा। Is this clear? Ji sir, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? जरा से भी नहीं सर। आपको यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई। हम कहना क्या चाह रहे हैं? हम कहना आपसे ये चाह रहे हैं भैया कि पिछले वाले सवाल में अगर आप कंपेयर कर रहे हैं कि वहां पे भी ट्रू और फॉल्स है, लेकिन वहां पे टू की पावर नंबर ऑफ क्वेश्चंस था, यहाँ पे थ्री की पावर नंबर ऑफ क्वेश्चंस है। दोनों में फर्क क्या है? दोनों में फर्क ये है कि अटेम्प्ट या ना अटेम्प्ट करने की चॉइस मिलने का फर्क है। अगर आपके पास अटेम्प्ट या ना अटेम्प्ट करने की चॉइस मिल जाती है तो आपको हर सवाल को जवाब देने के तीन पॉसिबल वेज हो जाते हैं। एक, या तो आप अटेम्प्ट ही ना करो, दूसरा आप ट्रू लिख दो, तीसरा आप फॉल्स लिख दो। और क्योंकि हर सवाल के पास तीन चॉइस हैं तो मेरा हो गया थ्री की पावर टेन। माइनस वन वो हुआ जिसमें हमने किसी भी सवाल को अटेम्प्ट नहीं किया है। और क्योंकि हमें अलाउड क्या है, हमें अलाउड है कि भैया देखो आप एक या एक से ज्यादा सवालों का जवाब तो देना ही देना पड़ेगा, ठीक है। तो वो जो सारे नॉन अटेम्प्ट वाला जो था ना, वो वाला एक केस हमने माइनस कर दिया। बाकी सारे केस जिसमें मान लीजिए आपने एक अटेम्प्ट किया बाकी नौ नहीं किए, दो अटेम्प्ट किए बाकी आठ नहीं किए, वो सब इसमें शामिल हो गए और वो सब हम काउंट भी करेंगे, क्योंकि सवाल कह रहा है एक या एक से ज्यादा अटेम्प्ट करने हैं आपको, ठीक है। चलिए, तो माइनस वन कौन सा हुआ? वो केस जिसमें एक भी सवाल अटेम्प्ट नहीं किया गया। एग्जाम्पल नंबर थर्टीन, अब देखिए हमारे सामने क्या बोल रहा है। Find the number of ways of selecting a president, a secretary and a treasurer from a board of eight members if two members who were holding one of these positions cannot be nominated again. मामला थोड़ा सा यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा आपके लिए कंफ्यूजिंग तो है, ठीक है। चलिए क्या कह रहा है आपसे, आपको नंबर ऑफ वेज पता लगाने सिलेक्ट करने के, किसको, प्रेसिडेंट को, सेक्रेटरी को एंड ट्रेजरर को, कितने लोगों में से, आठ लोगों में से, ठीक है। चलिए एट मेंबर्स, अब आठ में से कितने सिलेक्ट करने हैं, तो सर तीन करने हैं, ये तो मामला कुछ ज्यादा दिक्कत का होना नहीं चाहिए। लेकिन अब आगे क्या कह रहा है, if Two members who were holding one of these positions cannot be nominated again. Sir अर्थात अर्थात मेरे भैया ये कि देखो अभी भी जो अपना ये जो पूरा ग्रुप है या जो भी है इसके आठ में से कोई दो लोग जो होंगे वो अभी भी सेक्रेटरी या फिर ये जो अपने पोजीशन है उन पे होंगे ही, है ना। तो आपने कहा कि नहीं इनको वापस आप नॉमिनेट नहीं कर सकते। तो इन आठ में से कुल मिला के मामला यह है कि इन आठ में से कितने लोग हैं, दो लोग ऐसे हैं, दो मेंबर्स हैं जो कि अभी होल्ड कर रहे हैं पोजीशन, ठीक है। इनको आप दोबारा नॉमिनेट या इनको आप दोबारा पद पे नहीं रख सकते। तो अगर उनको हटा दिया जाए तो उस केस में नंबर ऑफ वेज क्या हो जाएंगे, तो सर उस केस में नंबर ऑफ वेज ये हो जाएंगे कि भैया आपके पास आठ में से अब लेकिन कितने लोग नॉमिनेट हो सकते हैं, छह। तो आप लिखोगे सिक्स पी थ्री, क्योंकि आपको सिलेक्ट कितने करने हैं, तीन करने हैं। कौन से, एक प्रेसिडेंट, एक सेक्रेटरी, एक ट्रेजरर। मैंने आठ में से छह क्यों लिखा, क्योंकि मैंने वो दो लोग हटा दिए जो करंटली पोजीशन को होल्ड कर रहे हैं और उन्हें हम दोबारा नॉमिनेट नहीं कर सकते। तो सिक्स पी थ्री यहां पे हो जाएगा। अगर आप देखोगे फॉर्मूला के हिसाब से तो six factorial upon six minus three यानी थ्री फैक्टोरियल, तो आपका जवाब आना चाहिए six into five into four, ठीक है, इंटू थ्री फैक्टोरियल अपॉन कितना सर, अपॉन थ्री फैक्टोरियल, ठीक है। चलिए चीजों को हम कैंसिल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं सर। तो थ्री फैक्टोरियल यहां गया, थ्री फैक्टोरियल यहां गया, छह पंजे तीस, तीस चौक हो जाता है एक सौ बीस, तो आपका जवाब आना चाहिए वन ट्वेंटी वेज, ठीक है। मैंने दिए थे आठ मेंबर्स, लिए छह क्यों, क्योंकि दो लोगों को आपने कहा कि आप दोबारा मेंबर नहीं बना सकते, दोबारा नॉमिनेट नहीं कर सकते, तो उन दो को हमने हटा दिया। भैया आप नहीं होंगे इलेक्शन का पार्ट, आप वोट कर सकते हैं लेकिन आप सिलेक्ट नहीं हो सकते। तो सिक्स पी थ्री, इसलिए आंसर आया one twenty. Is this clear? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, जरा सी भी नहीं सर। चलिए बहुत बढ़िया, स्क्रीन आपकी यहाँ पे क्लियर हो जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन समाप्त। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है find the number of signals which can be given with five flags two of a different colours. पांच अलग अलग कलर्स के फ्लैग है आपके पास, पांच, hoisted one above the other by using any number of flags, ठीक है। कितने सिग्नल्स आप बना सकते हैं। अब देखो इसमें मामला क्या बनेगा। देखिए मान लीजिए ये आपका एक रॉड है जिसपे आप ये सिग्नल्स बना रहे हैं। ऑप्शन क्या होगा कि सर हम केवल कोई एक कलर का फ्लैग लगा दें, ठीक है। ऑप्शन टू क्या होगा, हम दो कलर के फ्लैग लगा देंगे, ठीक है। ऑप्शन थ्री तीन कलर के फ्लैग लगा देंगे। ऑप्शन फोर चार कलर के, ऑप्शन फाइव पांच कलर के फ्लैग्स, ठीक है। अब इसका जवाब कैसे निकलेगा, तो देखो आप क्या करोगे, आप यहां पे करोगे पॉसिबल वेज, ठीक है, नंबर वन, पहला केस क्या होगा? पहला केस होगा कि आपने पाँच फ्लैग में से किसी एक को अरेंज किया है, तो फाइव पी वन। इतना क्लियर है जी सर। सेकेंड ऑप्शन क्या हो सकता है कि आपने पाँच में से किन्हीं दो फ्लैग्स को अरेंज किया है, ठीक है सर। थर्ड ऑप्शन, आपने पाँच में से किन्हीं तीन फ्लैग्स को अरेंज किया है, ठीक है। चौथा ऑप्शन, आपने पाँच में से कोई चार फ्लैग को अरेंज किया है। लास्ट ऑप्शन कि आपने पाँचों के पाँचों फ्लैग्स को क्या कर लिया है, अरेंजमेंट में शामिल कर लिया। अब सवाल यह है कि इनके बीच में मल्टीप्लीकेशन होगा या एडिशन होगा, क्या होगा आप बताओ सर। मल्टीप्लीकेशन तब होता जब आपको ये पाँचों केसेस करने पड़ते, मतलब एक के बाद एक के बाद एक एंड वाला केस होता, लेकिन ऐसा नहीं है। मेरे पास ऑप्शन है कि या तो मैं पाँच में से कोई एक फ्लैग यूज करके हॉइस्ट कर लूँ, या फिर हिंदी में कहें तो, या फिर इंग्लिश में कहें तो, और मेरे पास चॉइस है कि पाँच में से कोई दो कर लूँ, और मेरे पास चॉइस है कि पाँच में से कोई तीन कर लूँ, और मेरे पास चॉइस है कि पाँच में से कोई चार कर लूँ, या पाँचों के पाँचों को मैं होस्ट कर दूँ, ठीक है। क्योंकि मेरे पास इन पाँच ऑप्शंस में से कोई भी एक ऑप्शन चूज करने की आजादी है, यानी इन सब के बीच में हिंदी वाला या अंग्रेजी वाला और आ रहा है, तो मैं इनमें एडिशन का एंगल लेके आऊँगा। क्लियर है? मल्टीप्लीकेशन कब आता है? जब आपको पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पाँचों के पाँचों इवेंट करने हो। मुझे ये सारे थोड़ी करने, इनमें से कोई एक भी कर दूँगा तो भी मेरा काम बन जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे फाइव पी वन कितना हो जाएगा, तो सर फाइव पी वन हो जाएगा five factorial upon four factorial, right? Yes, five two, five P two would be five factorial upon two factorial, two नहीं सर सॉरी थ्री फैक्टोरियल, माफ कीजिएगा। तो यहां आप लिखोगे three factorial plus five factorial upon two factorial plus five factorial upon one factorial, because five minus four is one, and then lastly five factorial upon zero factorial, right. चलिए, what is five factorial upon four factorial? Sir आप सॉल्व करोगे इसको केवल पाँच मिलेगा आपको, क्योंकि बाकी का चार कैंसिल हो गया। इधर पे आपको मिलेगा फाइव इंटू फोर, ठीक है। इधर पे आपको क्या मिलेगा सर? इधर पे मिलेगा five into four into three. अब हम इतनी प्रैक्टिस कर चुके हैं कि हमें ये इजीली समझ में आना चाहिए। इधर पे क्या मिलेगा? इधर पे मिलेगा sir five into four into three into two, and lastly five factorial को मैं वन ट्वेंटी भी लिख सकता हूं डायरेक्टली, ठीक है। चलिए, तो आपका जवाब होना चाहिए पांच प्लस बीस प्लस अगला क्या होना चाहिए, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी इंटू थ्री सिक्सटी, इधर पे आ जाएगा वन ट्वेंटी और इधर पे भी आ जाएगा one twenty. Is this clear? Ji sir. Five four ज़ा twenty, twenty into six is one twenty, one twenty plus one twenty हो जाएगा two forty, two forty plus sixty हो जाएगा three hundred, three hundred plus twenty हो जाएगा थ्री ट्वेंटी एंड प्लस फाइव करोगे तो आपका जवाब आना चाहिए three twenty five. Is this clear? Ji sir, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, जरा से भी नहीं सर। अब यहाँ पे देखो आपने क्या बोला, कौन से कौन से अरेंजमेंट पॉसिबल हैं, पाँच केसेस पॉसिबल हैं। या तो आप पाँच में से कोई एक फहरा लो, तो आपने लिखा फाइव पी वन, पाँच फ्लैग्स हैं, कोई एक आपको अरेंज करना है तो फाइव पी वन के तहत अपना आंसर आएगा। ऐसे ही हमने बाकी चार मामले भी लिए जिसमें नंबर ऑफ फ्लैग्स इंक्रीज होता गया और कुल मिला के हमारे पास आंसर आया थ्री ट्वेंटी फाइव। ठीक है, क्योंकि सवाल में जो क्या लिखा था, एनी नंबर ऑफ फ्लैग्स। अब बिना फ्लैग्स के तो झंडा बनेगा नहीं, तो इसलिए फाइव पी जीरो तो हम लेंगे नहीं, उसका कोई सेंस बनता भी नहीं है। ठीक है ना, चलो क्लियर है यहाँ पे मामला। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन समाप्त करने के बाद स्क्रीन क्लियर। सवाल नंबर फोर्टीन बढ़िया से हो गया। सवाल नंबर पंद्रह आपसे क्या कह रहा है देखो, how many words can be made from the letters in the word Monday. ठीक है, तो देखो मंडे में कितने वर्ड कितने लेटर्स है, तो सर मंडे में है छह लेटर्स, सिक्स लेटर्स। ठीक है, अब आपसे कहा जा रहा है assign assuming that no letter is repeated. ठीक है, आप कोई भी लेटर को रिपीट नहीं कर सकते, आपको फोर यूज करने हैं एट अ टाइम। तो उस केस में क्या होगा, आपके पास उपलब्ध कितने हैं, छह, आपको अरेंज कितने करने हैं, चार, तो आपका जवाब क्या होना चाहिए, जवाब होना चाहिए six P four, which would be six factorial upon two factorial, because six minus four is two. This would be six into five into four into three, बचा हुआ टू फैक्टोरियल नीचे वाले टू फैक्टोरियल से कैंसिल, तो वो हम नहीं लिखेंगे। आपका जवाब यहाँ पे होना चाहिए कितना सर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो एटीन इंटू ट्वेंटी यानी थ्री सिक्सटी। चलिए नेक्स्ट केस क्या बोल रहा है, ऑल लेटर्स आपको यूज करने, तो आपके पास अवेलेबल छह हैं, आपको अरेंज भी सारे के सारे करने छह, तो आपका जवाब होना चाहिए six P six which is also equal to six factorial, और इसका जवाब होना चाहिए seven twenty. Five factorial is one twenty, six factorial में एक सिक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा वन ट्वेंटी में, तो आपका जवाब आएगा सात सौ बीस। क्या ये दोनों मामले क्लियर हुए? एक बार जब आपको चार सेलेक्ट करने थे फॉर्मूला कुछ ऐसा बना, जब आपको छः के छः सेलेक्ट करने थे जवाब कुछ ऐसा आया सेवन ट्वेंटी के बराबर। चलिए स्क्रीन यहाँ पे क्लियर हो जाती है आसानी से, हमारा सवाल हो गया समाप्त।
अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपको पता होनी चाहिए, जिस पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं बहुत बार, ठीक है, permutation when all objects are not different. अब ये देखना, आपने पढ़ा है कि ऑल ऑब्जेक्ट्स आर डिफरेंट होते हैं तो क्या होता है। अब ये कह रहे हैं कि सारे ऑब्जेक्ट्स डिफरेंट नहीं है, कुछ ऑब्जेक्ट डिफरेंट है, कुछ नहीं है, ठीक है। वैरायटी सॉर्ट ऑफ क्वेश्चन है, यहाँ पे आप एग्जांपल देखोगे आपको बेटर समझ में आएगा। तो अगर आपको एन ऑब्जेक्ट्स अरेंज करने हैं जिसमें से पी आर अलाइक, ठीक है, और of one kind, Q are alike of another kind and R are alike of another kind, third kind, the remaining all different is n factorial upon P Q R factorial. अब सर ये क्या है कुछ समझ नहीं आया। देखो यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझाता हूँ। देखिए आपके सामने एग्जाम्पल 16 दिया है, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको चार रेड, ठीक है, तीन येलो एंड दो ग्रीन डिस्क को अरेंज करना है, ठीक है। तो यहां पे आप क्या करोगे, पॉसिबल अरेंजमेंट्स, ये जो कॉन्सेप्ट है ये एग्जाम्पल्स के थ्रू बेटर समझ में आता है, इसलिए हमने यहाँ पे एग्जाम्पल्स आपके समक्ष लिख दिए हैं, ठीक है। तो पॉसिबल अरेंजमेंट्स क्या होगा सर, अरेंज कितने करने हैं पहले तो ये देख लो। तो चार और तीन सात और दो नौ करने हैं, तो ऊपर तो आ गया आपका नाइन फैक्टोरियल, यानी टोटल जिनको अरेंज करना है। अब समस्या ये है कि नौ चीजों को अरेंज करने के लिए nine factorial is absolutely correct. Problem is आपने कहा चार रेड बॉल्स हैं, अब रेड बॉल जो चार हैं वो एग्जैक्टली आइडेंटिकल होंगी, फेयर इनफ। तो आपको नहीं समझ में आएगा आपने कौन सी बॉल कहां रखी, कैसे अरेंज की। आपके लिए उन चारों बॉल्स को कहीं भी अरेंज करना is like a same thing. तो इसलिए आप यहां पे क्या करोगे, आप नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स निकालने के लिए इन्हें डिवाइड करोगे four factorial, three factorial and two factorial से। ये क्यों? क्योंकि वो चीजें जो कि एक जैसी हैं उनकी संख्या एक जैसी, जो दिखने में एक जैसी, जिनके फीचर्स एक जैसे, जिन्हें हम आसानी से डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने क्या लिखा है देखो कि disc of same colour are indistinguishable, मतलब आप नहीं फर्क कर पा रहे। तो अब जब आप फर्क नहीं कर पाएंगे तो आपके लिए वो जो चार रेड हैं उनको अरेंज करना is not like arranging different things, आपके लिए रेड इज रेड, ठीक है ना। तो इसलिए आपको उनको बैलेंस करने के लिए यहां डिवाइड करना पड़ता है four factorial, three factorial and two factorial से, मतलब जो भी चीज रिपीट हो रही है, जो भी चीज इनडिस्टिंग्विशेबल है उसके हिसाब से, ताकि आपका अरेंजमेंट गलत ना हो जाए, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपने लिखा नाइन फैक्टोरियल, तो एक बात बताओ आपको कितने अरेंज करने, अरेंज करने तो मान लीजिए आपके पास ये पहली सीट है, अब आपने कहा मैं यहाँ रेड वाले को बैठाऊंगा, चार रेड है, किसको बैठाओगे, किसी एक को ही बैठाओगे ना, पर लेकिन आपके लिए रेड तो चार है। तो अब मान लो यहाँ पे आपके लिए ये नहीं कर सकते कि आप मैंने रेड कलर की पहली डिस्क को यहाँ पे रख दिया, वो कंफ्यूजन क्रिएट होगा अगर आप यहाँ पे इन कलर्स के आपसे या फिर एक जैसी दिखने वाली चीजों के हिसाब से मैथमेटिकली आप अरेंज नहीं करेंगे तो। क्योंकि देखो आप जब इसको अरेंज कर लोगे, मान लो आपके पास पूरा आपने ये सेटअप कर लिया, जो भी आपका आंसर है वो सारे सेटअप बना लिए, तो आपने पहले प्लेस पे चार जगह पे रेड रखा है, ठीक है, वो चार रेड में फर्क क्या है, वो चारों अलग अलग रेड है। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, मान लीजिए आपने एक जगह रखा रेड वन, फिर रखा रेड टू, फिर रखा रेड थ्री और red four, and assuming that कि बाकी सब कुछ सेम ही है, वही पैटर्न में चल रहा है, तो आपने यहाँ पे गिने कितने, चार, पर देखने वाले को ये चारों लगेंगे कैसे, एक जैसे। क्यों? क्योंकि उनके लिए जो रेड ऊपर है वही रेड चौथे स्थान पे, रेड तो रेड है। आप कह रहे हो नहीं ये तो चौथा वाला रेड है, वो बोलेगा मुझे क्या पता भैया कलर तो सेम ही है, रेड तो रेड है, मुझे क्या पता। तो इसीलिए आपको ये गलत जानकारी ना मिल जाए या गलत गलत अरेंजमेंट आप ना कर दें, इसलिए रिपीट होने वाली चीजें या फिर इनडिस्टिंग्विश होने वाली चीजों को हम यहाँ पे डिवाइड करके बैलेंस आउट करते हैं। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे आप nine eight seven six and five को बाहर निकालोगे ताकि फोर फैक्टोरियल को आप डील कर सको, ठीक है। और नीचे एक फोर फैक्टोरियल है तो वो मैंने लिख दूंगा, ठीक है। साथ में है एक थ्री फैक्टोरियल जिसका जवाब आता है सिक्स, तो मैंने यहाँ पे सिक्स लिख दिया और एक लिख दिया टू, ठीक है, क्योंकि टू फैक्टोरियल इज टू। अब चीजें कौन सी कैंसिल होंगी सर, फोर फैक्टोरियल से फोर फैक्टोरियल जाएगा, सिक्स से सिक्स जाएगा, टू कैंसिल करेगा एट को, तो जवाब आएगा फोर। फाइनल आंसर एट सेवन नाइन जा होता है सिक्सटी थ्री एंड यहाँ पे फोर फाइव जा हो जाएगा ट्वेंटी, तो आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पे वन टू सिक्स जीरो, ठीक है। फिर से देखना एक बार, सेवन नाइन जा कितना होता है सिक्सटी थ्री, फोर फाइव जा कितना होगा ट्वेंटी, तो आपका जवाब आया वन टू सिक्स जीरो, ठीक है। यहाँ पे डिवीजन हमने क्यों किया, क्योंकि जब हम अरेंज करने बैठेंगे तो रेड की चार बॉल्स हैं मान लीजिए, पर हम चारों को अगर अलग अलग भी रख रहे हैं और चार वो बना रहे हैं पॉसिबल कॉम्बिनेशंस, तो भी किसी देखने वाले के लिए वो चारों कॉम्बिनेशन सेम ही होंगे, क्योंकि आपने रेड पे अलग अलग नंबर ऑफ बॉल रखी है, पहली दूसरी तीसरी चौथी, लेकिन कलर सबका रेडी है, तो वो आपको फिर कुछ खास अलग तरीके का अरेंजमेंट नहीं देगा। वो is it like same arrangement coming four times, तो उसको बैलेंस आउट करने के लिए आपने यहाँ पे डिवाइड किया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे number of permutations of the letters of the word Hyderabad, कितने वर्ड हैं तो सर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ठीक है, कितने वर्ड हैं ये, नौ है। तो आपके यहाँ पे पॉसिबल अरेंजमेंट permutation कितने हो जाएंगे, तो आप लिखोगे number of Permutations is equal to ऊपर आ जाएगा नाइन फैक्टोरियल और नीचे रिपीटेशन को या फिर सेम जैसे दिखने वाले ऑब्जेक्ट्स को बैलेंस आउट करने के लिए मैं गिनूँगा कि कौन कौन से रिपीट हो रहे हैं। तो ए दो बार आ रहा है तो आपने लिखा टू फैक्टोरियल, ठीक है। डी आ रहा है दो बार तो आपने उसका लिखा टू फैक्टोरियल, ठीक है। और कौन है सर? ए हो गया, ई तो नहीं है, नहीं है, H Y E R B ये सब अलग है, तो इन दोनों के टू टू फैक्टोरियल आपके यहाँ पे कैंसिल हो जाएँगे, ठीक है, जिसको आप लिख सकते हो nine factorial upon four. Reason being two factorial is two, two two ज़ा फोर। अब मैं नाइन फैक्टोरियल को फोर से डिवाइड नहीं करा, nine factorial is a very big value, ठीक है। जैसे अगर आपको याद हो सिक्स फैक्टोरियल ही सेवन ट्वेंटी आता है, उसमें इंटू सेवन करना, फिर एट करना, फिर नाइन करना, फिर डिवाइड बाय फोर करना, बहुत मेहनत का कार्य है, आप इतना छोड़ोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्लियर है ये? जी सर, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? जरा से भी नहीं सर। नाइन फैक्टोरियल क्यों? क्योंकि नौ अल्फाबेट्स थे उस लेटर में। डिवाइड बाय टू फैक्टोरियल हमने दो बार क्यों किया? क्योंकि डी और ए ऐसे दो लेटर्स हैं जो दो बार रिपीट हो रहे हैं। मतलब फॉर एग्जांपल मैं आपको अगर यहाँ पे दिखाऊं, एक सिंपल सा अरेंजमेंट कर रहा हूं मैं, ठीक है। मैंने लिखा D H Y E R A B A D, ठीक है, ये एक अरेंजमेंट है। और मैं एक दूसरा अरेंजमेंट कर रहा हूं, D H Y E R A B A D. अब मैंने मेरे माइंड में दो अलग अलग permutations किए, फर्क क्या है देखो मैं आपको फर्क बताता हूं। पहले वाले मैंने इस डी को आगे भेजा, बाकी सबको ऐसे ही रहने दिया, ठीक है। दूसरे वाले मैंने इस डी को आगे भेजा, बाकी सबको वैसे ही रहने दिया। तो मेरे माइंड में मैंने दो बार अरेंज किया, ठीक है। तो जब मैं गिनूंगा मैंने दो अरेंजमेंट कंप्लीट कर लिए, पर जब मैं लिख के देखूँगा तो ये दोनों अरेंजमेंट तो एग्जैक्टली सेम है, तो इनको एक गिनना चाहिए ना। तो इस तरीके के अरेंजमेंट्स को बैलेंस आउट करने के लिए हम वहां पे डिवीजन का लेके आते हैं कॉन्सेप्ट, जहां पे आप जो रिपीटेड वैल्यूज हैं या जो इनडिस्टिंग्विशेबल है, मतलब जिनको आप अलग अलग काउंट नहीं कर सकते, जो दिखने में हूबहू एक हैं, जिनका जो आउटकम आएगा, जो रिजल्ट आएगा वो भी सेम आएगा, तो फिर उनको दो बार काउंट करके हम गलत नहीं हो सकते, ठीक है। तो फिर ऐसा होगा, हमने काउंटिंग में कुछ और किया, लिखे कुछ और, तो जवाब हमेशा फिर गलत ही आएगा, इंसान होते रहेगा परेशान। चलिए स्क्रीन क्लियर, एग्जाम्पल नंबर 17 समाप्त। एंड प्रोबेबली आज के सेशन का शायद लास्ट क्वेश्चन होगा ये एग्जांपल नंबर 18, जो कह रहा है how many numbers greater than 100, यहाँ पे देखो कितने जीरोस हैं, एक दो तीन चार पांच छह जीरोस हैं, can be formed by using the digits one two zero two four two four. चलिए अब आप यहाँ पे क्या करेंगे सर, पॉसिबल आउट, पॉसिबल हमारे वेज निकालेंगे, पॉसिबल अरेंजमेंट्स निकालेंगे, तो उसका जवाब क्या होगा, तो सर उसका जवाब यहाँ पे होना चाहिए अरेंजमेंट्स। पहले मैं वर्ड पूरा लिख लूं, कितने हैं ये? तो सर एक दो तीन चार पाँच छः सात हैं, तो आपने लिखा सेवन फैक्टोरियल, ठीक है। इनफैक्ट सेवन फैक्टोरियल हम करेंगे तो देखो एक बात समझो, यहाँ पे एक पता है हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें यहाँ पे करना पड़ेगा सेवन फैक्टोरियल की जगह थोड़ा सा चेंज। रीजन बीइंग, मान लो अगर जीरो पहले आ गया तो तब तो दिक्कत है ना, क्योंकि अगर जीरो पहले आ जाएगा और उसके बाद अगर मैं अरेंज भी करता हूं तो मान लो जीरो, उसके बाद मैंने लिखा इन इंक्रीजिंग ऑर्डर की one two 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 four four, यही होगा। अगर ऐसा कुछ हो गया, ठीक है ना, अगर ऐसा कुछ हो गया भैया तो फिर वो उस नंबर से बड़ा कैसे होगा? इसीलिए मैं जीरो को यहाँ पे पहली प्लेस पे नहीं रख सकता। तो मेरा जवाब क्या होना चाहिए सर? मेरा जवाब होना चाहिए, यहाँ पे मैं देखूं तो देखो यहाँ पे ध्यान से आप सुनना कैसे करेंगे। सर हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः सात है, तो जो पहली प्लेस है जहाँ पे नंबर्स आने चाहिए वहां पे कितने नंबर्स आ सकते हैं सर? वहां पे आ सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, जीरो को छोड़ के कोई भी आ सकता है। तो पहली प्लेस पे छः ऑप्शन। अब आपने किसी एक को बैठा दिया मान लो, ठीक है, दूसरी प्लेस पे अब कितने ऑप्शन है? मान लो आपने वन को बैठा दिया एग्जाम्पल के तौर पे, कितने ऑप्शंस? एक दो तीन चार पाँच छः। अब अच्छी बात यह है यहाँ पे कि ये जो छह वाला मामला चल रहा है इसको जब हम आगे बढ़ाएंगे तो अब जीरो कहीं भी आ सकता है, ठीक है, आगे आए पीछे आए कहीं भी आए वो हमारे आंसर को डिस्टर्ब नहीं या हमारी जो कंडीशन है उसको अच्छे से फॉलो करेगा। तो बेसिकली यहाँ पे आना क्या चाहिए? आना चाहिए सिक्स फैक्टोरियल। अब ध्यान से समझना, अगर ये जीरो की जगह कोई और नंबर होता, वन टू थ्री फोर में से कोई भी होता, तो मेरा जवाब सीधे सीधे आता सेवन फैक्टोरियल। रीजन बीइंग हर नंबर कहीं भी बैठ सकता है या पहले स्थान पे तो बैठ ही सकता है, पर लेकिन जीरो आने की वजह से मुझे जो पहला डिजिट था उस पर थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ा। सात में से मैं किन्हीं छह को ही बैठा पाऊंगा तो छह ही लिखूंगा ना मैं वहां पे, भाई पहले प्लेस के लिए छह ही ऑप्शन है, उसके बाद वाली सारी प्लेस के लिए ऑप्शंस ओपन होते जाएंगे धीरे धीरे। Now this would be divided by repetition वाले कौन कौन से सर? टू है, तीन बार रिपीट हो रहा है तो थ्री फैक्टोरियल, फोर है दो बार रिपीट हो रहा है तो दो फैक्टोरियल। क्लियर है ये? जी सर। अब यहाँ पे देखिए six into six factorial is seven twenty, three factorial is six and two factorial is two. काफी चीजें कैंसिल होंगी। हाँ जी सर, सिक्स से सिक्स कैंसिल, टू और ये सेवन ट्वेंटी कैंसिल, आपको मिलेगा यहाँ पे कितना सर? टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो आपका जवाब होना चाहिए थ्री सिक्सटी।
Is this clear? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, जरा से भी नहीं sir. Question number 18, example number 18, which is a unique question, जहां पे डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लगा बल्कि आपने थोड़ा सा सोचा कि इसमें से कौन सा वाला केस हमारे लिए यहाँ पे आइडियल नहीं है, और फिर उसके हिसाब से आंसर बताया कि 360 पॉसिबल वेज हैं ऐसा नंबर बनाने के जो कि इन डिजिट्स को यूज करेगा और इस नंबर से बड़ा होगा, दोनों कंडीशन को पूरा करेगा। ठीक है, चलिए स्क्रीन को क्लियर करते हैं and here we would end our session. लेकिन सेशन एंड करने से पहले आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, ध्यान से सुन के जाना। इंफॉर्मेशन ये है मेरे भाई और बहनों कि आपको ये तो पता है कि अपना यूट्यूब चैनल है बढ़िया, उससे आप सारे सेशंस और लेक्चर्स को देखते हैं, लेकिन आप में से बहुत विद्यार्थी हमारे पास अक्सर ये शिकायत लेके आते हैं, यूं कहते हैं कि सजेशन लेके आते हैं कि सर यूट्यूब चैनल पे वीडियोस और लेक्चर्स को ढूंढ पाना कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे वीडियोस हैं। इनफैक्ट अगर मैं अभी बताऊं तो अराउंड 41-42,000 वीडियोस हैं हमारे ही, ठीक है। तो उस एक जगह पे, उस एक समंदर में से अपने काम के सेशन लेक्चर को ढूंढ पाना आपके लिए बहुत दिक्कत हो जाती है कई बार। इसीलिए हमने आपके लिए क्या किया है कि हमारी वेबसाइट एंड ऐप जो कि इतने काफ़ी समय से चल रही है, काफ़ी सारे स्टूडेंट यूज़ कर रहे हैं, उसे अब और ज़्यादा आप तक पहुंचाने का प्रयास किया है। आप इन दोनों ही माध्यम पे, चाहे वेबसाइट हो चाहे ऐप हो, हमारा सारा कंटेंट क्लासिफाइड मैनर में देख पाते हैं। यहाँ पे आप देखिए सारी क्लासेस, सारे स्ट्रीम, सारे सब्जेक्ट्स और सारे टीचर्स, वो सब आपको यहाँ पे अलग-अलग एक कह सकते हो कि हमने डाइवर्सिफाई कर दिया या डिवाइड कर दिया या फिर कैटेगराइज कर दिया है आपके सारे कंटेंट को, जिससे आप इजीली बहुत जल्दी डायरेक्टली आपके स्पेसिफिक कंटेंट तक पहुंच सके। ठीक है, अब ये अगर आप ऐसा करते हैं, ऐप और वेबसाइट को यूज करते हैं, तो उसका ये मतलब नहीं कि आप यूट्यूब को रेगुलरली चेक नहीं करेंगे। तो उसके लिए भैया यूट्यूब को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि अगर यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लोगे हमारे चैनल को तो आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे, नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। सोशल मीडिया पे फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। रीज़न बीइंग कि सोशल मीडिया पे हम आपको सारे जो भी हमारे बोर्ड्स हैं, चाहे सीबीएसई हो चाहे स्टेट बोर्ड्स हो, वो जब भी कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रिलीज करते हैं तो हम उसको आप तक पहुंचाते हैं through these social media platforms, और बहुत सारे फन लर्न सेशंस भी आपको सिखाते हैं इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के थ्रू ही। आप हमारे ई नोट्स और ई बुक्स को भी प्रोक्योर कर सकते हैं। उसके दो तरीके, एक तो आपके पास डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है बढ़िया, उसको क्लिक कर दो, सीधे वहां पहुंच जाओगे जहां पे आप नोट्स प्रोक्योर कर सकते हो। या फिर हमने अपनी वेबसाइट और ऐप पे भी अलग से आपके लिए एक टैब बना दिया जिस पे आप क्लिक करके सीधे वेबसाइट से आप जा सकते हो notes and e books procure करने वाले डिपार्टमेंट में। क्लियर है बात? हमारे सारे वर्टिकल्स आपको सतत हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराते रहेंगे, इस बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूर्णतः हमारी है। आपको बस क्या करना है, आपको पूरी शिद्दत, लगन और मेहनत से पढ़ाई करनी है और पूरे डेडिकेशन से अपने एग्जामिनेशंस में अच्छा स्कोर करना है, जिससे कि आपकी फोटो भी इन विद्यार्थियों जैसे हमारे वेबसाइट पे फीचर हो सके। ये हो गई आज की बात, सेशन अपन ने खत्म कर दिया है। चलिए आप भी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, अपने माँ बाप की सेवा कीजिए and yes friends and family को सपोर्ट कीजिए, उनकी हेल्प कीजिए और अपनी तबीयत का बहुत अच्छे से ध्यान रखिए। Take care of yourself, see you in the next session. कुछ नया सीखेंगे। Bye bye, take care.